Welcome to onlyias, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। इकोनॉमी के current affairs के रिवीजन का ये हमारा छठा लेक्चर है। आज के सेशन में हम February महीने के इकोनॉमी के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
bad bank के बारे में है। अभी हाल ही में जो एक प्रपोजल था उसे अनाउंस कर दिया गया है 2021 के बजट में। बैड बैंक को लेकर जो एक डील थी जो कि लॉस लेडन बैंकिंग सिस्टम को सही करने को लेकर थी, उसे फाइनली रेगुलेटरी अप्रूवल्स मिल गए हैं। इसके तहत बनाया जाएगा एक नया बैड बैंक जिसे नाम दिया जाएगा NARCL। इसका फुल फॉर्म होगा नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। ये एक प्रपोज्ड बैड बैंक है जो बनाया जाना है। इसकी, इसके लिए अभी अनाउंसमेंट हो गई, जैसे बातचीत तो 2021, अ, ये जो बजट था उसमें चल रही थी, बट फाइनली इसे अभी एक अप्रूवल दे दिया गया है और 2021-22 के बजट में इसे अनाउंस किया गया था। अब उसे बनाने को लेकर प्रॉपर फ्रेमवर्क तैयार कर लिया गया है, अप्रूवल्स दे दिए गए हैं। जो प्लान है इसके तहत एक ऐसा बैड बैंक तैयार किया जाना है जो 500 करोड़ या उसके ऊपर के बैड लोन्स परचेज कर सकता हो। उसके पास होगा एक एआरसी यानी कि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी और दूसरा एसेट मैनेजमेंट कंपनी। अगर उन्होंने किसी भी कंपनी के बैड लोन एक्वायर किए हैं तो जहां से भी वो लोन आया है उनके एसेट को ये एक्वायर करेंगे, उन्हें मैनेज करने का काम या फिर उनके रिकंस्ट्रक्शन का काम यही बैड बैंक करेगा, जो उनके बेकार एसेट्स हैं उन्हें मैनेज करने को लेकर। ये जो नई एंटिटी है ये कोलैबोरेट करेगी पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों के ही साथ। देखिए होता क्या है कि जैसे मान लीजिए कोई एक बैंक है, बैंक लोन देता है, जो लोन देते हैं दिया जाता है उसे ही बैंक का एसेट कहा जाता है। जिसने भी लोन लिया है अगर वो 3 महीनों तक यानी कि तीस, अ, इंटू थ्री, नौ, यहाँ पर 90 दिनों का समय आता है, इन 90 दिनों में अगर उन्होंने ना तो कोई इंटरेस्ट चुकाया और ना ही कोई कैपिटल पेमेंट किया है, इन that case उस लोन को एनपीए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। अगर कोई लोन एनपीए में कन्वर्ट हो गया मतलब ये कंसर्निंग मुद्दा होता है। अगर कोई लोन बहुत लंबे समय तक नहीं आता है तो वो धीमे-धीमे बैड लोन में कन्वर्ट हो जाता है और फिर उसे एड्रेस करने के लिए हमें बैड बैंक्स की जरूरत पड़ती है। यहां पर जो बैड बैंक बनेगा वो एक स्टेट ओन्ड बैंक्स के द्वारा ही ओन किया जाएगा, जिसे मदद मिलेगी आईडीआरसीएल के द्वारा यानी कि Indian debt resolution company limited के द्वारा। कुल मिला के इसे एक प्राइवेट और पब्लिक के कोलैबोरेशन के साथ तैयार किया जा रहा है। That's why ये एग्जिस्टिंग एआरसी यानी कि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी से अलग होगा, क्योंकि इसका कैरेक्टर जो है वो पब्लिक सेक्टर का होगा, गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट होगा, because state owned banks के पास होगी मेजोरिटी। जो एआरसी है वो बेसिकली कोशिश करती है कि जो भी लोन वो खरीद रहे हैं वो ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट पे मिल जाए, and that is the reason कि बैंक्स जल्दी उन्हें लोन देने को तैयार होते नहीं। सपोज करिए कि एक जो बैंक है उसके पास 100 करोड़ का एनपीए है। तो जो बैड बैंक है या एआरसी है, वो उससे उन्हें ऐसा लगता है कि अगर वो रिकवरी करेंगे तो उन्हें सत्तर करोड़ मिल जाएंगे, तो वो कोशिश करते हैं कि वो बैंक से साठ करोड़ में वो लोन खरीद लें, इससे बैंक की शीट क्लियर हो जाएगी और वो उसके बाद जैसे तैसे रिकवरी कर लेंगे सत्तर करोड़ की, उन्हें भी कुछ प्रॉफिट हो जाएगा। ये जो कोशिश होती है एआरसी की कि कम से कम दाम में वो लोन परचेज कर लें, इसकी वजह से दिक्कत आती है और बैंक्स अपनी लोन देने को तैयार नहीं होते उतने डिस्काउंटेड रेट पे। इन that case एक टसल की सिचुएशन बनी रहती है और एनपीए का मुद्दा रिजॉल्व नहीं हो पाता। चूंकि ये जो नया बैड बैंक है वो गवर्नमेंट बैक्ड होगा, तो ये क्लैशेस आने की संभावना कम होगी। यहाँ पे बताया गया है कि एआरसी क्या होती है। ये एक स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो एनपीएस को हैंडल करते हैं। ये बेसिकली ऐसे बैंक जिनके पास बहुत ज़्यादा एनपीए है उसे खरीद लेते हैं, जिससे बैंक की जो बैलेंस शीट है वो क्लियर हो जाती है, हालांकि वो डिस्काउंटेड रेट पर होता है। जो एआरसीज होते हैं वो आरबीआई के अंडर में रजिस्टर्ड होते हैं और इनका लीगल बेस होता है सारफेसी एक्ट। सारफेसी एक्ट का फुल फॉर्म होता है scrutinisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest. ये लीगल बेसिस देता है इंडिया में एआरसी के लिए। हमारा next article chief economic adviser के बारे में है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में आनंद नागेश्वरन जी को नया चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर बनाया है। ये प्राइम मिनिस्टर के इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के पहले, इसके पहले मेंबर भी रहे हैं। मैं इस पद के बारे में बताता हूँ। जैसे सबसे पहले तो आनंद नागेश्वरन जी के बारे में बात करें तो ये प्राइम मिनिस्टर की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के पहले मेंबर भी रहे थे। जो सीईए होते हैं यानी कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर होते हैं, वो रिपोर्ट करते हैं इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर को और इनका पद सचिव यानी कि सेक्रेटरी के पद के इक्विवेलेंट होता है। ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के हेड होते हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत काम करता है। डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के बारे में आपको बता दूं कि ये 1972 से 1976 के बीच में इंदिरा गांधी जी के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर रहे थे। भारत के पहले चीफ, जो पहले चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर का पद था वो जे जे अंजारिया जी के पास था। रिनोन्ड इकोनॉमिस्ट थे, को ऑथर रहे एक जो क्लासिक टेक्स्ट है इंडियन एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स के ऊपर, द इंडियन रूरल प्रॉब्लम, उसके ये पहले सीईए रहे इंडिया के लिए। पीएम के इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की बात करते हैं। ये एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल, नॉन स्टैचुरी और इंडिपेंडेंट बॉडी होती है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को या और क्लियर कहूं तो प्राइम मिनिस्टर को इकोनॉमिक इश्यूज पर रिकमेंड करते हैं या उनके लिए एडवाइस जारी करते हैं, एडवाइस देते हैं बेसिकली। ये जो भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इश्यूज होते हैं उन्हें हाईलाइट करते हैं बिल्कुल न्यूट्रल व्यू पॉइंट से। फर्दर इन्हें मदद मिलती है एक नोडल एजेंसी जो Niti Aayog होती है उससे एडमिनिस्ट्रेटिव, लॉजिस्टिक, प्लानिंग या बजटिंग पर्पज से।
जो कि यूनियन बजट 2022-23 के बारे में है। मैं आपको बता दूं कि यूनियन बजट चूंकि आ चुका है तो आज का ये जो सेशन है इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा किसी न किसी रूप में यूनियन बजट या उसमें अनाउंस किए गए इनिशिएटिव्स के ऊपर बेस्ड होगा। जो union minister for finance and corporate affairs Nirmala Sitharaman ji हैं, उन्होंने यूनियन बजट 2022-23 को पार्लियामेंट में टेबल किया। इसमें कुछ जो महत्वपूर्ण बातें की गई उन पर एक हल्की सी चर्चा करते हैं।
इंडिया का जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसे एस्टिमेट किया गया है 9.2% के लिए और ये लार्ज इकोनॉमीज में सबसे ज़्यादा है। कोविड नाइन्टीन के बाद सभी देश रिकवरी मोड में है, धीमे धीमे चीज़ें बेहतर हो रही हैं। इन दैट केस 9.2% की रिकवरी ग्रोथ अगर एस्टिमेट की जा रही है तो हम इसे एक पॉजिटिव कह सकते हैं। 60 लाख न्यू जॉब्स के क्रिएट किए जाने की संभावना है। मैं आपको बता दूं कि ये नंबर्स ओवरऑल नहीं है। 60 लाख न्यू जॉब्स क्रिएट किए जाने की जो बात की गई है वो प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम जो सरकार ने 14 सेक्टर्स के लिए लॉन्च की है उसके तहत किए जाने की बात की गई है। पीएलआई स्कीम जो है जिसमें अगर कोई एंटिटी अपने प्रोडक्शन को बढ़ाती है तो उसके बढ़ाए हुए प्रोडक्शन पे जो एग्जिस्टिंग है उस पे नहीं, 4 से 12% का इंसेंटिव सरकार दे देती है। तो उसमें इस वजह से 60 लाख नए जॉब्स के क्रिएट होने की संभावना बताई जा रही है। जो पीएलआई स्कीम है उसमें यह भी पोटेंशियल है कि वो एडिशनल प्रोडक्शन कर सकता है 3 लाख करोड़ की वैल्यू का। अमृतकाल, ये एक नई शब्दावली है जो इस पूरे बजट में हमें देखने को मिली है, जहां पर अब एक जो टारगेट बनाया गया है that is India at 100, मतलब भारत की आज़ादी को जब 100 साल पूरे होंगे तब तक के लिए हमारा विजन क्या होगा। यहाँ पे चार प्रायोरिटीज को फोकस किया गया है and that is PM Gati Shakti, जिसके तहत मैसिव इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने की बात की जा रही है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट, सभी लोगों का डेवलपमेंट एक साथ किया जा सके। तीसरा है productivity enhancement and investment, sunrise opportunities, energy transition and climate action, और चौथा है फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट। कुछ और भी मेजर अनाउंसमेंट जो बजट में की गई हैं उन पर चर्चा कर लेते हैं, जैसे कि रेलवे स्टेशंस के लिए वन स्टेशन वन प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट लाया गया है, जिससे कि एक स्टेशन के लिए स्पेसिफाई कर दिया जाए एक प्रोडक्ट और जो लोकल बिजनेस हैं या उनका जो सप्लाई चेन है वो इससे फ्लरिश हो। पर्वतमाला, पर्वतमाला के माध्यम से national ropeway development programme launch किया गया है, जहां पर जो टफ टेरेन वाले एरिया हैं वहां पर कई सारे रोपवे डेवलप किए जाएंगे। ये पहाड़ी इलाकों में ट्रांसपोर्टेशन का एक बहुत ही अच्छा मीन्स माना जाता है। इसे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर रन किए जाने की बात की गई है। किसान ड्रोन्स, ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाएगा न केवल क्रॉप के असेसमेंट में बल्कि लैंड रिकॉर्ड को डिजिटाइज करने में भी। इंसेक्टिसाइड और न्यूट्रिएंट को स्प्रे करने के लिए भी हम ड्रोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। एमएसएमईज के लिए उद्यम, ई श्रम, एनसीएस और असीम, ये जो पोर्टल्स अलग-अलग काम कर रहे हैं इन्हें इंटरलिंक करने की भी बात की गई है। हेल्थ के सेक्टर में एक ओपन प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम के लिए। National tele mental health programme को भी लॉन्च किया गया है, जिसके माध्यम से मेंटल हेल्थ के लिए काउंसलिंग और केयर सर्विसेज दी जाएंगी। कोविड नाइन्टीन के बाद मेंटल हेल्थ एक बड़ी समस्या बनी रही है। इसके साथ जो एक और महत्वपूर्ण समस्या है वो ये है कि इसे रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता। सक्षम आंगनवाड़ी, न्यू जनरेशन आंगनवाड़ी, इसे एक दूसरा नाम भी दिया गया है। इसके माध्यम से जो बेनिफिट्स हैं उन-, इन्हें इंटीग्रेट कर दिया जाएगा, चाहे वो मिशन शक्ति के हों, मिशन वात्सल्य के हों, सक्षम आंगनवाड़ी या पोषण 2.0 के हों।
वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, इसके माध्यम से जो बॉर्डर विलेजेस हैं जहां पर पॉपुलेशन बहुत कम है, कनेक्टिविटी की कमी है, लोग उन एरियाज में रहना पसंद नहीं करते, उन एरियाज को डेवलप किया जाएगा ताकि वहां के गांव विकसित हों, लोग वहां पर रहें। मैं आपको बता दूं कि बॉर्डर एरिया के गांव बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वो फ्रंट लाइन पे इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट का, करने का काम करते हैं, इसीलिए चाइना अक्सर बहुत इंटरेस्टेड होता है बॉर्डर एरिया में गांवों के डेवलपमेंट को लेकर, जबकि इंडिया इस ओर बहुत ही कम ध्यान देता है। तो यूनियन बजट में इस बात को फोकस में रखा गया है, ये एक पॉजिटिव बात है। बाकी इकोनॉमी के फ्रंट पे जो टैक्स स्लैब्स हैं इनकम टैक्स के, उनमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। दैट इज द रीजन कि जो मिडिल इनकम ग्रुप है वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है सरकार से कि उनके लिए कुछ भी नहीं किया गया है, जबकि कोविड नाइन्टीन के बाद जो इनकम की प्रॉब्लम है वो लगभग सभी इनकम ग्रुप्स में रही है। तो ये कुछ यूनियन बजट की हाईलाइट्स हैं। कुछ और भी बातें यूनियन बजट से रिलेटेड ही अभी आपको और भी मिलेंगी आर्टिकल पे, जो कि नल से जल योजना के बारे में है। इस योजना के लिए साठ हजार करोड़, करोड़ के, करोड़ के अलोकेशन की बात की गई है, जिसके तहत 3.8 करोड़ हाउस होल्ड्स को कवर किया जाएगा 2022-23 में अंडर हर जल नल से जल स्कीम। इस स्कीम को 2019 में लॉन्च किया गया था और इसकी नोडल एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। इसके माध्यम से हम 2024 तक सभी रूरल होम्स में पाइप्ड ड्रिंकिंग वाटर पहुंचाने की प्लानिंग कर रहे हैं। ये गवर्नमेंट का जो जल जीवन मिशन है उसका एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। इसे कैसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है? इसे इंप्लीमेंट करने के लिए एक बहुत ही यूनिक सी टेक्निक इस्तेमाल की गई है, यूनिक मॉडल है, दैट इज पानी समिति। जो भी पानी दिया जाएगा उसके लिए विलेजर्स को कुछ पे करना होगा, लेकिन वो क्या और कैसे पे करेंगे ये कोई सरकार डिसाइड नहीं करेगी, बल्कि ये पानी समितियां डिसाइड करेंगी, जिसे आप वाटर कमेटी बोल सकते हैं। वाटर कमेटी में विलेजर्स ही होंगे जो डिसाइड करेंगे कि जो पानी वो कंज्यूम कर रहे हैं उसके लिए उन्हें कितना पे करना चाहिए। टैरिफ सभी लोगों के लिए सेम, सेम नहीं होगा, मतलब एक बराबर नहीं होगा। जो बड़े हाउस होल्ड हैं उनसे ज़्यादा पैसे लिए जाएंगे, जबकि ऐसे हाउस होल्ड जिनके पास कोई इनकम नहीं है, कोई अर्निंग मेंबर नहीं है, उन्हें एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। जल जीवन मिशन के तहत 55 लीटर पानी पर पर्सन पर डे दिए जाने का प्रावधान है, जिसके लिए functional house hold tap connection का इस्तेमाल किया जाएगा 2024 तक। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के तहत है, ये बात मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। इसे इंप्लीमेंट करने के लिए कम्युनिटी अप्रोच ऑप्ट किया गया है। इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट की जाएगी, एजुकेशन और कम्युनिकेशन के माध्यम से इस पूरे मिशन को स्प्रेड किया जाएगा। पानी के लिए ये एक जन आंदोलन की तरह वर्क, वर्क करेगा। इसके माध्यम से सेंटर और स्टेट के बीच में देखिए फंडिंग का मैकेनिज्म क्या है कि जो हिमालयन या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहां पे 90% पैसा केंद्र जबकि 10% राज्य देंगे। अदर स्टेट्स के लिए 50-50 होगा और यूटीज के लिए ऑब्वियसली 100% केंद्र सरकार ही खर्च करेगी। PM divine scheme, union budget 2022-23 में पीएम डिवाइन स्कीम ने भी अपनी झलक दिखाई। ये प्राइम मिनिस्टर का एक मतलब एक उसी के इनिशिएटिव के पार्ट में you can say PM development initiative for north east, ये इसका फुल फॉर्म है। नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल इसे इंप्लीमेंट करेगी। इस इंफॉर्मेशन को ध्यान से समझिएगा, that will be implemented by North Eastern Council. PM DevINE क्या है? ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम है। आई रिपीट, पीएम डिवाइन एक इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम है। जैसे पीएम गति शक्ति है, जहां पूरे देश में इंफ्रा डेवलप किया जाएगा, वैसे ही पीएम डिवाइन के तहत नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में इंफ्रा तैयार किया जाएगा और पीएम डिवाइन उसे फंड करेगा। पीएम डिवाइन स्कीम जो है इसे फॉलोइंग ऑब्जेक्टिव के साथ इंप्लीमेंट किया जा रहा है, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट में जो यंगस्टर्स हैं, वुमेन हैं, उनके लिए एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज डेवलप होंगी और जो गैप्स हैं अलग-अलग सेक्टर में इंफ्रा को लेकर उन्हें फिल किया जाएगा। इंप्लीमेंट किया जाएगा इसे नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल के द्वारा। ये इंफॉर्मेशन मैं आपको पहले भी दे चुका हूं। फंडिंग 1500 करोड़ रुपए के एलोकेशन की बात की गई है under PM DevINE scheme. Project जो है वो कैसे सेलेक्ट किए जाएंगे? प्रोजेक्ट सेलेक्ट करने के लिए रिकमेंड किया जाएगा प्रोजेक्ट्स को सेंट्रल गवर्नमेंट या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के माध्यम से, लेकिन किस प्रोजेक्ट की प्रायोरिटी क्या होगी ये डिसाइड करने का अधिकार नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को ही होगा। यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करेगा। कुछ प्रोजेक्ट्स जो इसके तहत इंप्लीमेंट किए जाएंगे या किए जा रहे हैं, those are dedicated services for management of paediatric. Paediatric का मतलब होता है बच्चों की जो, बच्चों का जो इलाज किया जाता है, that is and adult haemolymphoid cancer in north eastern India, Guwahati. ये जो प्रोजेक्ट्स हैं ये इसके अंडर में आ जाएंगे। कंस्ट्रक्शन ऑफ आइजॉल बाईपास जो कि वेस्टर्न साइड में होगा। फर्दर गैप फंडिंग की जाएगी। गैप फंडिंग का मतलब ये होता है कि जो भी प्रोजेक्ट्स में पैसा लगाया जा रहा है, जरूरी नहीं होता कि वो फाइनेंशियली वायबल हो, हो सकता है प्रोजेक्ट उतने पैसे जनरेट ना कर पाए, तो जो गैप क्रिएट होता है उसे सरकार अपनी ओर से दे देती है। तो जो सांग चॉइलिंग ये रोपवे है, पैसेंजर रोपवे, उसमें जो भी पैसे कम हो जाते हैं या जो नुकसान होता है वो सरकार देगी, गैप फंडिंग कर देगी। Gap funding eco friendly ropeway के लिए भी किया जाएगा, जिसे आप आम बोलचाल की भाषा में केबल कार कहते हैं, जो धापर से भाले युदुंगा जो साउथ सिक्किम में है वहां के लिए तैयार किया जा रहा है। पायलट प्रोजेक्ट जहां पे बम्बो लिंक रोड तैयार किए जा रहे हैं मिजोरम के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में, लोकेशन में, उनके लिए भी पैसे दिए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा कि जो एग्जिस्टिंग सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं ये उसके सब्सटीट्यूट के तौर पे नहीं होगा, बल्कि वो जो अपना रन कर रहे हैं वो रन करेंगे और इसे एडिशनली वहां पे डेवलप किया जाएगा। बजट में ये भी कहा गया कि अब देखिए ये नेक्स्ट आर्टिकल है, जैसे कि मैंने कहा कि ये पूरा जो आज का आर्टिकल है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा बजट के ऊपर ही चला जाएगा। तो बजट में कहा गया कि हम नया एस ई जेड लॉ लेकर आएंगे। एस ई जेड का यहाँ पे फुल फॉर्म है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। इसके लिए कानून है special economic zone act 2006। You can see कि ये कानून अब 4, 10 और 2 हो जाएगा, टोटल 16, 16 साल पुराना हो चुका है। तो नए कानून की आवश्यकता महसूस हो रही है। इस कानून का एक ओवरव्यू मैं आपको देता हूं। 2006 में इस कानून को लाया गया था, जिसके माध्यम से स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए गए।
स्पेशल इकोनॉमिक जोन बेसिकली एक ऐसी टेरिटरी होती है जहां पर इकोनॉमिक रेगुलेशंस अलग होते हैं बाकी देश के हिस्सों से। इसे एक्सपोर्ट हब बनाने की कोशिश की जाती है and that is the reason कि यहाँ पे लगने वाली कंपनीज को बहुत सारे इंसेंटिव्स दिए जाते हैं। इंसेंटिव्स कुछ इस तरीके से हो सकते हैं कि इस हिस्से से जो भी एक्सपोर्ट हो रहा है इनिशियल फाइव ईयर तक उनमें कोई भी टैक्स नहीं लगाया जाता। आगे के पांच सालों में वो टैक्स महज पचास परसेंट होता है बाकी हिस्सों की तुलना में। यद्यपि जब ये एसईजेड का कॉन्सेप्ट आया तो ये काफी प्राइम रहा, लेकिन धीमे धीमे इसकी जो शाइन है वो गिरती चली गई, क्योंकि एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया that is MAT, minimum alternate tax, जिसमें यह कहा गया कि जहां कोई भी टैक्स नहीं लगेगा वहां कम से कम मैट तो लगेगा ही लगेगा। तो इस वजह से जो एसईजेड था वो अपनी रिलेवेंसी खोने लगा। फर्दर ये कानून काफी पुराना हो गया है, जैसे टोल you कि सोलह साल पहले का ये कानून है, तो इसमें कुछ न कुछ बदलाव की आवश्यकता तो है ही। जो नया लॉ आएगा उसमें क्या होगा? नया लॉ में बेसिकली स्टेट्स के पार्टिसिपेशन को बढ़ाने की बात की जा रही है, ताकि वो जो डेवलपमेंट है एंटरप्राइज का या सर्विस हब का उसका हिस्सा बन सके। फर्दर जो वर्तमान में एग्जिस्टिंग नए इंडस्ट्रियल इनक्लेव्स हैं उन्हें भी इसका हिस्सा बनाने की बात की जा रही है ताकि एक्सपोर्ट इंडिया का और ज्यादा कॉम्पिटिटिव बन सके। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डिजिटल रूपी के बारे में है। सेंट्रल बैंक ने अभी हाल ही में digital currency, central bank digital currency यानी कि सीबीडीसी को अनाउंस किया। इसे भी हमारे बजट के हिस्से के तौर पे अनाउंस किया गया। डिजिटल करेंसी या फिर क्रिप्टो करेंसी को लेकर दुनिया भर में तरह तरह के जो डिजिटल एसेट्स हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन चूंकि ये डिसेंट्रलाइज होते हैं और इनके पीछे कोई लीगल बैकिंग नहीं होती, that's why लोग अक्सर सशंकित रहते हैं कि कहीं इसमें उन्हें नुकसान ना हो जाए। फर्दर ऐसे भी माना जाता है कि जो क्रिप्टो करेंसीज हैं या डिजिटल एसेट्स हैं इनका इस्तेमाल इलीगल तरीके से पैसे को ट्रांसफर करने में या फिर आर्म्स को, टेरर को फंड करने में भी किया जाता रहा है। इंडिया में जो इस प्रकार की करेंसीज हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट ना बन जाएं, इसीलिए सेंट्रल बैंक अपनी खुद की डिजिटल करेंसी लेकर आ रहा है, जिसे आप डिजिटल रूपी कह सकते हैं। जो डिजिटल रूपी होगा ये फिएट करेंसी होगा, जैसे कि बाकी की क्रिप्टो करेंसी के पीछे कोई लीगल बैकिंग नहीं होती, इसका ऐसा नहीं होगा, इसके पीछे सेंट्रल बैंक की बैकिंग होगी, जैसे वर्तमान में आपके पाँच सौ या दो हज़ार के नोट के पीछे होती है। बस मामला इतना होगा कि इसके लिए कोई पेपर प्रिंट नहीं किया जाएगा, बल्कि ये काइंड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक टोकन्स होंगे जो सीधे आपके अकाउंट में होंगे और उन्हें आप किसी अन्य व्यक्ति के अकाउंट में भेज के उनके साथ ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। चूंकि इनके पीछे गवर्नमेंट बैकिंग होगी तो आप इस पर पूरा भरोसा कर सकते हैं और इसमें आपको कोई नुकसान नहीं होगा। इसमें भी बाकी की क्रिप्टो करेंसी की तरह ही ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। अच्छी बात रही कि फाइनेंस बिल दो हज़ार बाईस में क्रिप्टो एसेट को डिफाइन किया गया। जो डेफिनेशन दी गई उसमें यह कहा गया कि कोई भी इंफॉर्मेशन, कोड, नंबर या फिर टोकन जिसे क्रिप्टोग्राफिक मीन से तैयार किया गया हो, जिसका कोई डिजिटल रिप्रेजेंटेशन हो, जिसे ट्रांसफर किया जा सकता हो, स्टोर किया जा सकता हो, ट्रेड किया जा सकता हो, वो भी इलेक्ट्रॉनिकली, हम उसे कहेंगे virtual digital asset. Further crypto asset जो एग्जिस्टिंग इंडिया में है उन पर जो भी ट्रांजैक्शन होता है उसमें व्यक्ति जो इस ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व है उसे जो भी प्रॉफिट होगा उसका थर्टी परसेंट उसे गवर्नमेंट को टैक्स के रूप में देना होगा।
वैसे तो डिजिटल करेंसी को या क्रिप्टो एसेट्स को अभी तक सरकार ने लीगली एक्सेप्ट नहीं किया है, लेकिन उन्होंने इस पर टैक्स इंपोज कर दिया है। टैक्स इंपोज करने के बाद माना जा रहा है कि सरकार ने एक तरीके से इन्हें भारत में बैकडोर एंट्री दे दी है, मतलब कुल मिला के एंट्री दे ही दी गई है कि ठीक है आप खरीद बेच सकते हैं और जो भी फायदा होता है आप उसका तीस परसेंट सरकार को दीजिए। हैं सेफ्रॉन बॉल प्रोजेक्ट के बारे में। सेफ्रॉन का मतलब होता है केसर, जिसका इस्तेमाल मल्टीपल पर्पज से किया जाता है और इसकी अच्छी खासी कीमत मिल जाती है जो भी लोग इन्हें उगाते हैं। नेक्टर यानी कि North East Centre for Technology Application and Reach, इन्होंने सेफ्रॉन बॉल प्रोजेक्ट के अंडर में कुछ लोकेशंस को आइडेंटिफाई किया है अरुणाचल प्रदेश और मेघालय में, जहां पर सेफ्रॉन कल्टीवेशन को बढ़ावा दिया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि सामान्य अर्थों में saffron bowl of India Kashmir के कुछ हिस्सों तक कन्फाइंड है, लेकिन अब इसे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में भी लेकर जाया जा रहा है बाय नेक्टर। पेम्पोरे रीजन, जिसे commonly saffron bowl of Kashmir कहा जाता है, ये मेन कंट्रीब्यूटर रहा है भारत में केसर के उत्पादन का। इसके अलावा कुछ और भी डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर केसर का उत्पादन होता है, जैसे कि बुदगाम, श्रीनगर और किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट। 2020 में कश्मीर सेफ्रॉन को जीआई टैग भी दे दिया गया था, जिससे ये साबित होता है कि इस जगह की जो केसर की क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। जो सेफ्रॉन बाउल है वो अभी तक कश्मीर तक कन्फाइंड था, लेकिन अब धीमे धीमे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में इसकी फिजिबिलिटी को एनहेंस करने की कोशिश की जा रही है। कुछ लोकेशंस चूज की गई हैं। अरुणाचल प्रदेश में इनकी अच्छी ग्रोथ और जो ऑर्गेनिक सेफ्रॉन के फ्लावर्स हैं उन्हें उगाने के प्रयास किए जाएंगे। मेघालय में भी सैंपल प्लांटेशन किए गए हैं चेरापूंजी में और मासुमी में, फर्दर लालिंग टॉप जो साइट्स हैं वहाँ पर। माफ़ कीजिएगा अगर मैं किसी साइट का नाम गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूँ तो। ये बातें अब नेक्टर के बारे में। नेक्टर एक ऑटोनॉमस Society है जो कि department of science and tech के तहत काम करती है। ये कोशिश करते हैं कि जो फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज हैं उनका इस्तेमाल किया जाए और उसके ज़रिए हम कुछ बेहतर कर सकें। नेक्टर जो है वो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट का इस्तेमाल करता है बायोडाइवर्सिटी की जो कंसर्न है उन्हें एड्रेस करने के लिए, वाटरशेड मैनेजमेंट, टेलीमेडिसिन और हॉर्टिकल्चर के फील्ड में। ये हेडक्वार्टर है मेघालय के शिलोंग में और अब ये केसर की खेती में इंटरेस्ट ले रहे हैं तो कुछ बेहतर आउटपुट मिल सकता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल लेकाडोंग टर्मरिक के बारे में है। हल्दी की एक प्रजाति है ये। अपने तरीके का पहला प्रयास रहा ये, जहां पर ड्रोन्स के माध्यम से लेकाडोंग टर्मरिक को मेघालय से भारत के अन्य हिस्सों में ट्रांसपोर्ट किया गया। उद्देश्य यही रहा कि हम भारत के अलग-अलग हिस्सों में इस टर्मरिक को पहुंचा सकें। लेकाडोंग टर्मरिक को ODOP यानी कि one district one product initiative के तहत भी ऑप्ट किया गया था department of promotion of industry and internal trade DPIIT के द्वारा। इसे product with huge potential for growth and export के रूप में आइडेंटिफाई किया गया है। It is a kind of tag.
जिसके माध्यम से ऐसा माना जाता है कि अगर इसके संबंध में प्रयास किए जाएं तो इसका एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़िया है, इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वेस्ट जयंतिया हिल और मेघालय के डिस्ट्रिक्ट में इसकी अच्छी पैदावार होती है। जो टर्मरिक है इसमें हाईएस्ट करक्यूमिन कंटेंट पाया जाता है जो कि 7 से 9% का होता है। बाकी अदर टर्मरिक की वैरायटी में ये करक्यूमिन कंटेंट महज 3% या उससे कम ही होता है। ये जो करक्यूमिन कंटेंट है वो बेसिकली येलो केमिकल होता है जो आपको हल्दी में देखने को मिलता है। वो उसकी मेडिसिनल या एस्थेटिक प्रॉपर्टीज़ के लिए रिक्वायर्ड मतलब ज़रूरी होता है या वही रिस्पॉन्सिबल होता है। मेघालय ने लेकाडोंग टर्मरिक को जीआई टैग दिया जाए इसके लिए भी एप्लीकेशन दिया है। One district one product scheme क्या है? ये DPIIT ministry of commerce and industry का एक इनिशिएटिव है जिसके माध्यम से हम एक डिस्ट्रिक्ट के एक प्रोडक्ट को चूज कर लेंगे और उसके एक्सपोर्ट पोटेंशियल को यूटिलाइज करते हुए एक्सपोर्ट को एनहेंस करने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट या रिक्वायर्ड इंफ्रा है वो प्रोवाइड करवाएंगे। ये एक जापानीज डेवलपमेंटल मॉडल है, जापान में इसका इस्तेमाल किया जाता था, इंडिया ने उसे ऑप्ट कर लिया। भारत में सबसे पहले उत्तर प्रदेश ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के कॉन्सेप्ट को ऑप्ट किया था, दैट टू इन 2018। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल श्योरिटी बॉन्ड के बारे में है। बजट 2022-23 में गवर्नमेंट ने यह कह दिया कि अब बैंक गारंटी की जगह पे श्योरिटी बॉन्ड्स का इस्तेमाल किया जा सकेगा गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट के लिए या फिर गोल्ड के इंपोर्ट के लिए। अब ये मामला आपको तब तक नहीं समझ में आएगा जब तक कि आपको श्योरिटी बॉन्ड के बारे में ना समझ में आ जाए। श्योरिटी बॉन्ड के बारे में जो बातें हैं वो वैसे तो लाइन बाय लाइन यहाँ पे लिखी गई हैं, लेकिन पहले मैं आपको इसे आसान भाषा में समझा देता हूँ तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। श्योरिटी बॉन्ड के मामले में यहाँ पर हेडिंग देखिए श्योरिटी बॉन्ड की होनी चाहिए। श्योरिटी बॉन्ड के मामले में तीन पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं। एक एग्जाम्पल लेंगे और फिर मैं आपको बता दूंगा कि कौन सी पार्टी क्या होती है। सपोज करिए कि कॉन्ट्रैक्टर ए हैं और ये गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट यानी कि जी से एक कॉन्ट्रैक्ट लेना चाहते हैं। गवर्नमेंट यानी कि जी कॉन्ट्रैक्टर ए से ये कहती है कि आप इस बात को इंश्योर करिए, इस बात की गारंटी दीजिए कि आप इस मिनिमम स्टैंडर्ड की रोड बनाएंगे जिस रोड के लिए पर्सन ए कॉन्ट्रैक्ट लेना चाहते हैं सरकार से। लेकिन पर्सन ए जो गारंटी दे रहे हैं सरकार को उस पर भरोसा नहीं है, तो सरकार पर्सन ए से कहती है कि आप एक श्योरिटी बॉन्ड लेकर आइए किसी भी एंटिटी से, किसी इंश्योरेंस कंपनी से, जो आपकी ओर से इस बात की गारंटी दे कि अगर आपने वो स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं किया या वो टाइम फ्रेम में आपने प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं किया तो जो नुकसान होगा वो उसकी भरपाई करेंगे। तो person A insurance company X के पास जाते हैं और कहते हैं कि आप मेरी ओर से गारंटी ले लीजिए गवर्नमेंट के लिए। तो कंपनी एक्स पर्सन ए को देते हैं एक श्योरिटी बॉन्ड, मतलब पर्सन ए कंपनी एक्स से एक श्योरिटी बॉन्ड खरीदते हैं और उस श्योरिटी बॉन्ड को ले जाकर वो गवर्नमेंट को सबमिट कर देते हैं, ये कहते हुए कि कंपनी एक्स जो कि एक इंश्योरेंस कंपनी है, मैंने उससे एक श्योरिटी बॉन्ड लिया है जो मैं आपको दे रहा हूं। ये इस बात की श्योरिटी करता है कि जो भी मैंने काम लिया है मैं उसे अच्छी तरीके से और अच्छी क्वालिटी में करूंगा। अब यहां पर इन तीनों पार्टीज को क्या कहा जाएगा? यहां पर ये जो इंश्योरेंस कंपनी एक्स है इसे ही आप कहेंगे श्योरिटी, ठीक है। जो पर्सन ए हैं इन्हें कहा जाएगा प्रिंसिपल, और जो गवर्नमेंट जी है जो कॉन्ट्रैक्ट दे रही है इन्हें कहा जाएगा ऑब्लिजी। ऑब्लिजी मतलब जिसके प्रति ये पर्सन ए ऑब्लाइज्ड है, जिनके लिए इनको काम करना है। तो गवर्नमेंट जी यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट दे रही है वो ऑब्लिजी हो गई, पर्सन ए जो कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं वो प्रिंसिपल हो गए, और कंपनी एक्स जो इस बात की श्योरिटी दे रही है कि पर्सन ए अपना काम अच्छे से करेंगे और अगर इन्होंने नहीं किया तो नुकसान की भरपाई सरकार को मैं करूंगा, उन्हें कहा जाएगा श्योरिटी। तो श्योरिटी बॉन्ड में ये तीन लोग इन्वॉल्व होते हैं। अभी आपको ये अच्छे से समझ में आ गया है तो जो बात लिखी गई है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। ये एक लीगली बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट होता है तीन पार्टीज के बीच में, प्रिंसिपल, ऑब्लिजी और श्योरिटी। अगर मैं आपको पहली दफ़ा बताता तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आता कि ये तीन कौन लोग हैं, किसको प्रिंसिपल कहा गया है, किसको ऑब्लिजी और किसको श्योरिटी। लेकिन अभी आपको पता है कि कौन क्या है। प्रिंसिपल वो व्यक्ति है जो कॉन्ट्रैक्ट लेना चाहता है, ऑब्लिजी वो है जो कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है, basically most of the cases में गवर्नमेंट होती है, और श्योरिटी वो इंश्योरेंस कंपनी होती हैं जो श्योरिटी बॉन्ड जारी करती हैं। ऑब्लिजी गवर्नमेंट एंटिटी होती है, प्रिंसिपल को रिक्वायर किया जाता है कि वो श्योरिटी बॉन्ड लेकर आएँ ताकि वो अपना वर्क परफॉर्मेंस आने वाले भविष्य में इंश्योर करेंगे। जो श्योरिटी बॉन्ड है ये इंफ्रा डेवलपमेंट के पर्पज से काफ़ी ज़रूरी होता है कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए। कई बार सरकार कहती है आप बैंक गारंटी लेकर आइए कि अगर आपने काम अच्छा नहीं किया तो नुकसान की भरपाई बैंक करेगा। तो बैंक गारंटी अवेल करना इतना आसान नहीं होता, तो बैंक गारंटी की जगह पे अब श्योरिटी बॉन्ड का इस्तेमाल किया जा सकेगा बाय द इंश्योरेंस कंपनीज, एक अच्छा ऑप्शन है। तो इंश्योरेंस कंपनीज अब कॉन्ट्रैक्टर्स के बिहाफ पे श्योरिटी बॉन्ड जारी कर सकते हैं और इससे जो आने वाले समय में प्रिंसिपल है यानी कि वो लोग जो कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह लेते हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा सहूलियत या फिर आसानी हो जाएगी। तो श्योरिटी बॉन्ड का मामला अगर आपको समझ में आ गया है तो श्योरिटी बॉन्ड के साथ इश्यूज क्या आते हैं। पहला इशू तो ये आता है कि रिस्की कॉन्सेप्ट है, मतलब कई बार कॉन्ट्रैक्टर्स डिफॉल्ट कर जाते हैं, अपना काम अच्छे से नहीं करते, फिर उनको खतरा आ जाता है मतलब इंश्योरेंस कंपनीज को, और उन्हें वो सारी भरपाई सरकार को करनी पड़ जाती है। अब यहाँ पे रिस्क है और जो हमारी इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनके पास अभी इतनी एक्सपर्टीज नहीं है कि वो प्रॉपर रिस्क एनालिसिस कर सके, इसीलिए वो श्योरिटी बॉन्ड जारी करने को लेकर थोड़ा कतराते हैं कि उन्होंने जारी कर दिया, नुकसान हो गया तो भरना पड़ जाएगा। दूसरा, श्योरिटी बॉन्ड किस प्राइस पर ये जो प्रिंसिपल यानी कि कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो खरीदेंगे, चूंकि इंश्योरेंस कंपनी फ्री में तो देगी नहीं श्योरिटी बॉन्ड, अगर वो रिस्क ले रही है तो उसके बदले में कुछ चार्ज भी करेगी, तो उसका क्या मैकेनिज्म होगा इसका कुछ खास क्लैरिटी है नहीं, इस वजह से भी काफ़ी दिक्कतें आती हैं। हमारा next article Indian footwear and leather development programme के बारे में है, यानी कि I F L D P। इसे अभी हाल ही में कंटिन्यू कर दिया गया है 2021-22 से। इसके लिए फंड एलोकेशन किया गया है 1700 करोड़ का। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सारा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट खर्च करती है और लेदर सेक्टर भारत का अच्छा डेवलप हो उसके लिए उन्हें प्रॉपर इंफ्रा दिया जाता है। जो इन्वायरमेंटल कंसर्न्स हैं लेदर सेक्टर को लेकर उसे भी एड्रेस करने की कोशिश की जाती है। कोशिश करते हैं कि पूरा सेक्टर अच्छा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करे। Ministry of commerce and industry इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री की तरफ वर्क करती है। सिग्निफिकेंस ये है कि इसके माध्यम से हम क्वालिटी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की कोशिश कर रहे हैं महिलाओं के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए, और प्रयास किए जा रहे हैं कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली लेदर इंडस्ट्री बढ़िया तरीके से काम कर सके।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पर्वतमाला स्कीम के बारे में है। यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर ने यूनियन बजट 2022-23 में अनाउंस किया कि हम नेशनल रोपवेज डेवलपमेंट प्रोग्राम लेकर आएंगे जिसका नाम होगा पर्वतमाला। इसके माध्यम से हिली एरियाज में कनेक्टिविटी को बेटर किया जाएगा। जैसे मान लीजिए दो समिट्स हैं, ये पहाड़ियां हैं, इनके बीच का टेरेन टफ होगा और यहां से यहां जाने में हो सकता है लंबा समय लग जाए जमीन के रास्ते। अब यहां पर अगर हम एक रोपवे बना देते हैं तो इस जगह से इस जगह को हम जोड़ देते हैं और यहां पर जाना आसान हो जाता है। Ministry of road transport and highways का ये एक इनिशिएटिव होगा, मतलब ये नोडल मिनिस्ट्री की तरह काम करेंगे। इससे हिली एरियाज में रोपवेज को डेवलप किया जाएगा जिसमें हम ट्रिपल पी मॉडल का इस्तेमाल करेंगे, that will be public private partnership. आठ रोपवे प्रोजेक्ट्स डेवलप किए जाएंगे जिनकी लेंथ 60 किलोमीटर के आसपास होगी। ये 2022-23 में होना है। जो प्रोग्राम है वो कंजेस्टेड अर्बन एरियाज को भी कवर करेगा, वहां पर भी मोबिलिटी को इस प्रकार के रोपवेज के माध्यम से रन किया जाएगा, बिकॉज जो जमीन का रास्ता है वो फिजिबल नहीं हो पाता, कन्वेंशनल मोड बहुत इफिशिएंट नहीं होते वहां पर। जो प्रोग्राम है उसे अभी राइट now start किया जाएगा उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, जम्मू एंड कश्मीर और कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में। सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये इकोनॉमिकल मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन होता है, मतलब सस्ता पड़ता है। अब आपको महसूस होगा कि इन रोपवेज को बनाना तो काफी महंगा होता है, बिल्कुल इन रोपवेज को बनाना महंगा होता है, लेकिन ये आपको ओवरऑल सस्ते दिखेंगे। देखिए हिली टेरेन में ये एक स्ट्रेट लाइन में ट्रांसपोर्टेशन कर देते हैं, ठीक है, इससे लैंड एक्विजिशन की कॉस्ट नहीं आती। अगर आप सड़क बनाएंगे तो जमीन का एक्विजिशन होगा, उसमें बहुत खर्चा आता है। रोपवे में जमीन का इस्तेमाल नहीं होता। अगर आप फ्लाईवे इस्तेमाल करें, मतलब जो हेलीकॉप्टर फेरीज होती हैं वो बहुत महंगी हो जाती हैं। तो आप देखिए जमीन पर आपको जमीन खरीदना होगा और जो हेलीकॉप्टर फेरीज होती हैं बहुत महंगी होती हैं। इन दोनों के बीच में जो आपको रोपवे मिलेगा, चूंकि इसमें जमीन का एक्विजिशन नहीं होता, that's why cost of construction comparatively सस्ता हो जाता है। वैसे तो आपको अगर आप रोड बनाने की बात करेंगे केवल तो आपको ये महंगा दिखेगा, लेकिन ये रोडवेज की तुलना में ज्यादा इकोनॉमिकल हो जाता है। मैंने आपको कारण बता दिया। फास्टर मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन भी है, ये तेजी से ट्रेवल कर सकते हो आप, ट्रैफिक नहीं आएगा, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर सकते हो, घूमना नहीं पड़ेगा, कई रास्ते या चौराहे नहीं पड़ेंगे, रेड लाइट्स नहीं पड़ेंगी, तो आप आसानी से पहुंच सकते हो। एनवायरमेंटली भी फ्रेंडली है, डस्ट एमिशन बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि जमीन का इस्तेमाल ही नहीं होगा। ये थ्री एस का इस्तेमाल करता है केबल कार सिस्टम का, जिसमें ये लगभग 6000 से 8000 पैसेंजर्स को एक घंटे में ट्रांसपोर्ट भी कर सकता है। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल वंदे भारत ट्रेन्स के बारे में है। आपने इसके बारे में सुना होगा, 400 नए वंदे भारत ट्रेन्स को अगले तीन सालों में चलाए जाने की बात कही गई है इस बार के बजट में। इसे ट्रेन 18 के नाम से भी पुकारा जाता है। ये इंडिजिनियसली बनाई गई है, सेल्फ प्रोपेल्ड इंजनलेस ट्रेन होती है। ये जो पहली वंदे भारत ट्रेन थी इसे मैन्युफैक्चर किया गया था इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई के द्वारा 2019 में। 18 महीनों का समय लगा था। मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत इस ट्रेन को बनाया गया।
ये इंडिया की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है, 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड अचीव कर सकती है और इसकी मदद से जो जर्नी टाइम है वो 25% से 45% तक कम हो जाता है। इसमें 16 कोच होते हैं, जिसमें 14 ऑर्डिनरी चेयर कार्स होती हैं और 2 होते हैं एग्जीक्यूटिव क्लास चेयर कार्स। ये जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है ये पावरथॉन 2022 के बारे में है। पावरथॉन ये काइंड ऑफ हैकाथन है। हैकाथन का मतलब ये होता है कि कई सारे स्टेक होल्डर्स इकट्ठा होते हैं, उन्हें कुछ चैलेंजेस दिए जाते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स दी जाती हैं और वो मिलकर उसका एक सोल्यूशन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। पावर मिनिस्टर आर के सिंह ने वर्चुअली लॉन्च किया है पावरथॉन, मतलब पावर सेक्टर का हैकाथन है ये। इसके जरिए हम टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशंस निकालेंगे जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम हमें पावर डिस्ट्रीब्यूशन में देखने को मिलती है उसके लिए। हैकाथन काइंड ऑफ कंपटीशन होता है जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशंस ड्रॉ करता है ताकि हम क्वालिटी और रिलायबल पावर सप्लाई को इंश्योर कर सकें। इस हैकाथन में स्टार्टअप, टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन प्रोवाइडर्स यानी कि TSP, educational and research institution, equipment manufacturers सभी ने हिस्सा लिया। इसमें 9 थीम्स रही, आपको सारी याद ना रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन मैं आपको बता तो सकता ही हूं एक बार। That is demand load forecasting, ATNC aggregate technical and commercial loss reduction, मतलब जो बिजली को ट्रांसमिट करते हैं उसमें लॉस होता है बिजली का, उसे भी हम इसमें लेंगे। Energy threat detection, prediction of DT distribution transformer failure, इसका जो पूरा ट्रांसफार्मर फेल कर जाता है उसको पहले पता लगा लेना। Asset inspection, vegetation management, consumer experience enhancement, renewable energy integration और पावर परचेज ऑप्टिमाइजेशन, ये सभी इसका हिस्सा है। हमारा next article national single window system के बारे में है जो अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया। ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो इन्वेस्टर्स को गाइड करता है कि उन्हें अगर कोई इंडस्ट्री लगानी है, कोई बिजनेस स्टार्ट करना है जम्मू एंड कश्मीर में, तो उन्हें कौन-कौन से अप्रूवल्स चाहिए होंगे और वो उन्हें कैसे मिलेंगे, और सारे अप्रूवल्स उन्हें इसी एक सिंगल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मिल जाएंगे। 2021 में इसे union minister for commerce and industry के द्वारा स्टार्ट किया गया। प्लेटफॉर्म अलग-अलग मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स या ऑफिसेस पर जाने की नीड को खत्म कर देता है और सारे क्लियरेंस एक इन्वेस्टर को एक ही जगह पे मिल जाते हैं। उसे कौन-कौन से क्लियरेंसेस लेने होंगे, अप्रूवल्स लेने होंगे, इसकी जानकारी भी उसे प्लेटफॉर्म ही दे देता है। वहां पर एक सिस्टम है नो योर अप्रूवल, यानी कि क्या का। वहां पे जब वो इन्वेस्टर जाता है तो उसको उसके बिजनेस के बारे में कई सारे सवाल पूछे जाते हैं, वो उन सवालों के जवाब देता है। उसके बाद बताया जाता है कि अगर आपका बिजनेस इस नेचर का है तो आपको ये ये अप्रूवल्स चाहिए होंगे, तो आप यहाँ यहाँ ऐसे ऐसे अप्लाई कर दो, तो एक ही जगह पे सारा काम हो जाएगा। 20 मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट जो हैं उन्हें एन एस डब्ल्यू एस में इंटीग्रेट किया गया है, जिसमें ministry of corporate affairs, ministry of environment, forest and climate change, ministry of health and family welfare शामिल हैं। 14 स्टेट्स और यूटीज में एन एस डब्ल्यू एस को लाया जाना है। 2000 आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कर्नाटका, मध्य प्रदेश महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो जम्मू एंड कश्मीर में आ गया है, धीमे धीमे बाकी राज्यों और यूटीज में भी आएगा।
National food security act of 2013 के बारे में है। अभी हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पार्लियामेंट को ये बताया कि आत्मनिर्भर भारत स्कीम के अंडर में उन्होंने आत्मनिर्भर भारत पैकेज स्टार्ट किया था मई 2020 में, जिसके तहत जो माइग्रेंट लेबर्स थे या फिर जो स्ट्रैंडेड माइग्रेंट्स थे जो किसी जगह पे फंस गए थे, जो ना तो national food security act NFSA के अंडर में कवर हो रहे थे और ना ही किसी स्टेट के पीडीएस स्कीम का हिस्सा थे, उन्हें फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाया गया है। ये सारी बातें अभी पार्लियामेंट को बताई गई। बात करते हैं एनएफएसए 2013 के बारे में। ये फ्री, मतलब ये जो फूड और न्यूट्रिशन सिक्योरिटी है उसे इंश्योर करता है, फ्री नहीं होता। इसमें एक बेसिक कॉस्ट जो भी लोग इसे अवेल करते हैं उन्हें पे करनी होती है, बहुत ही नॉमिनल होती है, ताकि एडिक्वेट क्वांटिटी और क्वालिटी फूड मिल जाए अफोर्डेबल प्राइस पे, ताकि एक व्यक्ति अपनी लाइफ को डिग्निटी के साथ जी सके। जो पीडीएस है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, वो एनएफएसए 2013 के अंडर में ला दिया गया है, उसी का हिस्सा बना दिया गया है। एनएफएसए के तहत सब्सिडाइज्ड फूड ग्रेन्स दिए जाते हैं अंडर टारगेटेड पीडीएस, यानी कि कुछ हाउस होल्ड्स को टारगेट किया जाता है जो ज़्यादा वल्नरेबल, वल्नरेबल हैं और उन्हें सब्सिडी के फॉर्म में फूड ग्रेन्स दिए जाते हैं। इसके अलावा होते हैं, देखिए एलिजिबिलिटी में आपको दो प्रकार के हाउस होल्ड्स मिलेंगे। एक तो होंगे पीएचएच यानी कि प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स, और दूसरे होंगे एएवाई यानी कि अंत्योदय अन्न योजना के तहत आने वाले हाउस होल्ड्स। तो जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं उन्हें कवर किया जाता है टारगेटेड पीडीएस में। प्रायोरिटी डिसाइड की जाती है कि इन हाउस होल्ड्स को हम कवर करेंगे पीडीएस के अंडर में। फर्दर जो अंत्योदय अन्न योजना के हाउस होल्ड्स होते हैं वो भी कवर होते हैं। इसमें एक बात यह है कि जो राशन कार्ड इशू होता है वो वुमेन को हेड ऑफ द फैमिली मानते हुए इशू किया जाता है। इस एक्ट के तहत जो हाउस होल्ड अंत्योदय अन्न योजना के तहत आते हैं पर हाउस होल्ड 35 केजी फूड ग्रेन्स दिए जाते हैं, जबकि पीएचएच यानी कि प्रायोरिटी हाउस होल्ड जो होते हैं उनमें 5 केजी पर पर्सन के बेसिस पे पर मंथ अनाज दिया जाता है। उनकी कीमत तीन रुपए, दो रुपए, एक रुपए पर केजी होती है। तीन रुपए चावल के लिए, दो रुपए गेहूं के लिए, और कोई कोर्स ग्रेन है तो उसके लिए एक रुपए पर केजी चार्ज किया जाता है। मील और मैटरनिटी बेनिफिट का प्रावधान भी एनएफएसए 2013 में किया गया था, जिसमें कहा गया था कि किसी भी प्रेग्नेंट वुमेन या लैक्टेटिंग मदर को जो अपने बच्चे को दूध पिलाती हों उन्हें 6000 एक अमाउंट दिया जाएगा उनकी प्रेगनेंसी के दौरान और बच्चे के जन्म के 6 महीने बाद के भीतर में, ताकि बच्चे की और माँ की कुछ बेसिक नीड्स पूरी हो सकें। 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए मील का भी प्रावधान किया गया। फूड सिक्योरिटी अलाउंस देने की बात की गई अगर सरकार फूड ग्रेन्स देने में असफल होती है तो। फर्दर एक ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म को भी स्टैब्लिश करने के लिए कहा गया डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल पे, अगर कोई दिक्कत आती है तो इस मैकेनिज्म को ऑप्ट किया जा सकता है। एनएफएसए
टोटल पॉपुलेशन का टू थर्ड कवर कर लेता है 2011 के पॉपुलेशन एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग। 75% रूरल और 50% अर्बन पॉपुलेशन इस स्कीम के तहत कवर हो जाती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्विफ्ट के बारे में है। स्विफ्ट हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। रशिया और यूएस के बीच में टेंशंस बनी हुई है यूक्रेन के इशू को लेकर। यूक्रेन को नाटो की मेंबरशिप देना चाहता है यूएसए, ऐसी बातें चल रही हैं। रशिया ऐसा चाहता नहीं है, इसलिए वो यूक्रेन के बॉर्डर पे अपनी मिलिट्री को मोबिलाइज करके रखे हुए हैं, including tanks and aircrafts. In that case ऐसा लग रहा है कहीं थर्ड वर्ल्ड वॉर की स्थिति ना आ जाए। यूनाइटेड स्टेट्स ने यह भी कहा कि अंतिम विकल्प के रूप में रशिया को स्विफ्ट से भी बाहर किया जा सकता है। अगर रशिया को स्विफ्ट से बाहर किया जाता है तो इसके क्या इंप्लीकेशंस होंगे और ये स्विफ्ट है क्या? इसका फुल फॉर्म है Society for world wide interbank financial telecommunication. इसमें एक बात तो ये क्लियर है कि एक Society है। Society का मतलब ये है कि कई सारे स्टेक होल्डर्स मिलकर इसे चलाते हैं। दुनिया भर में जो इंटरबैंक फाइनेंशियल टेलीकम्युनिकेशन होता है, दुनिया भर में जो अलग-अलग बैंक्स हैं, जब ये आपस में फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करते हैं तो इंफॉर्मेशन को भी कन्वे किया जाता है, मैसेजेस दिए जाते हैं कि इस इंफॉर्मेशन, इस ट्रांजेक्शन को करना है। तो वो ट्रांजेक्शन करने के लिए जो मैकेनिज्म ऑप्ट किया जाता है, जो कम्युनिकेशन सिस्टम ऑप्ट किया जाता है, उसे ही स्विफ्ट कहा जाता है। जैसे एक बैंक से अगर ग्लोबल लेवल पे दूसरे बैंक में किसी दूसरे देश में पैसा भेजना है तो एक इंफॉर्मेशन में कन्वे की जाएगी कि हाँ इस बैंक से इस बैंक में पैसा जाना है, तो स्विफ्ट कोड भेजा जाता है बेसिकली एक बैंक से दूसरे बैंक में, जिसके जरिए ये आइडेंटिफाई किया जाता है कि अब बेनिफिशियरी को पैसे दिए जाने चाहिए। तो ये जो पूरा कम्युनिकेशन होता है ये बहुत ही सिक्योर्ड और एनक्रिप्टेड होता है, क्योंकि अगर इसे ब्रीच किया गया तो बहुत बड़े ट्रांजेक्शन्स होते हैं ग्लोबल लेवल पे, वो सभी प्रभावित हो जाएंगे। 1973 में इस सिस्टम को तैयार किया गया था। ये एक मैसेजिंग नेटवर्क है जिसे बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दुनिया भर में इस्तेमाल करते हैं। ये 11,000 से ज़्यादा बैंकिंग और सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशंस को कनेक्ट करता है 200 से ज़्यादा देशों और टेरिटरीज में। ये हेडक्वार्टर्ड है बेल्जियम के ब्रुसेल्स में। स्विफ्ट के बारे में एक बात आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा कि ये सिर्फ एक मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है जो इंफॉर्मेशन कन्वे करता है। ये ना तो कोई सिक्योरिटीज अपने पास रखता है, ना ही पैसा रखता है और ना ही इसके पास किसी का बैंक अकाउंट होता है। बस ये एक इमीडिएटर की तरह काम करता है जो इंफॉर्मेशन को कन्वे करके या मैसेजेस को एनक्रिप्ट करके भेज के जो ट्रांजेक्शन्स हैं उन्हें फैसिलिटेट करता है एक स्टैंडर्ड मैनर में। यही इसका मेजरली काम है। ठीक है, अब इतना बड़ा स्विफ्ट का जो प्लेटफॉर्म है ये गवर्न कैसे होता है? इसे ओन और कंट्रोल किया जाता है इसके शेयर होल्डर्स के द्वारा। कौन है इसके शेयर होल्डर्स? वही फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड बैंक्स। लगभग 3500 फर्म्स इसका हिस्सा हैं। ये सभी लोग मिलकर 25 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को चुनते हैं जो इस पूरी कंपनी को या इस पूरी Society को रन करते हैं। इन्हें ओवरसी किया जाता है, देखा जाता है जी टेन सेंट्रल बैंक्स के द्वारा, जिनमें Belgium, Canada, France, Germany, Italy, Japan, Netherlands, UK, United States, US, Switzerland और स्वीडन शामिल हैं। फर्दर यूरोपियन सेंट्रल बैंक भी इसका हिस्सा रहता है।
और इसे लीड किया जाता है नेशनल बैंक ऑफ बेल्जियम के द्वारा। 2012 में इस पूरे फ्रेमवर्क को रिव्यू किया गया और स्विफ्ट के ओवरसाइट फोरम में कुछ और देशों के सेंट्रल बैंक्स को शामिल किया गया, जैसे कि India, Australia, Russia, South Korea, Saudi Arabia, Singapore, South Africa, Republic of Turkey, People's Republic of China, ताकि इस पूरे सिस्टम को और इंक्लूसिव बनाया जा सके। अगर रशिया को इससे बाहर किया गया तो क्या होगा? सीधा इंप्लीकेशन आपको समझ में आ रहा होगा, Russia financial transactions global level पे नहीं कर पाएगा। मतलब जो इन्वेस्टर्स रशिया में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो अपने पैसे को ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। तो रशिया का जो इन्वेस्टमेंट है डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के ऊपर ही उसकी डिपेंडेंस बन जाएगी और एक बार को लेकर काफी ज्यादा नुकसान हो जाएगा रशिया को, ठीक है। तो ये एक रिजॉर्ट हो सकता है जो यूएस ऑप्ट कर ले मे बी रशिया के ऊपर दबाव बनाने के लिए।
कल पे that is related to capital gains tax. इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं आपको बताना चाहूंगा कि कैपिटल गेन्स टैक्स होता क्या है। एकदम आसान भाषा में, आपने कोई शेयर खरीदे हैं, कोई स्टॉक खरीदा है, रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट किया है और बाद में आपने उसे बेच दिया। तो जब आप बेचते हैं तो उससे आपको पैसे मिलते हैं। वो पैसा जो है आप उसे कैपिटल कह लीजिए। क्योंकि वो कैपिटल आपको गेन हुआ है तो आपको फायदा हुआ है, तो सरकार उसके ऊपर आपसे टैक्स लेगी। तो जिस कैपिटल को आप गेन करते हो, यानी कि जो आपको मिलता है, उसके ऊपर जो सरकार आपसे टैक्स लेती है that is capital gains tax. अब आइए आर्टिकल पे चलते हैं। रेवेन्यू सेक्रेटरी ने अभी हाल ही में कहा कि कैपिटल गेन्स टैक्स का जो स्ट्रक्चर है इंडिया में वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। कॉम्प्लिकेटेड कैसे, अभी आप थोड़ा डिटेल देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि सच में कॉम्प्लिकेटेड है और अब इसे देखने की आवश्यकता है, रिलुक करने की जरूरत है। क्या है कैपिटल गेन्स टैक्स? ये इन्वेस्टमेंट पर किए गए, इन्वेस्टमेंट पर अवेल्ड प्रॉफिट पर लिया जाने वाला टैक्स है। जो प्रॉफिट आपके इन्वेस्टमेंट पर आपको मिलता है उस पर आपको टैक्स पे करना पड़ता है। इसमें कई प्रकार का इन्वेस्टमेंट आ सकता है, लाइक रियल एस्टेट में जो आपने पैसा लगाया है, गोल्ड, स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स और जो अदर फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल एसेट्स हैं उनमें जब आप पैसा लगाते हैं तो आपको जो कैपिटल गेन होता है उस पर टैक्स आपको देना पड़ेगा। जो ये कैपिटल गेन है इसे दो तरीके से आप डिवाइड कर सकते हो, long term capital gains tax यानी कि एलटीसीजी और शॉर्ट टर्म यानी कि STCG, short term capital gain tax. Long term usually ये होता है कि अगर आपने एक साल से कम के लिए रखा है तो वो शॉर्ट टर्म होगा। 365 डेज से कम समय के लिए अगर आपने किसी कैपिटल को, शेयर को अपने पास रखा हुआ है तो उस पर जो आपको फायदा होता है उस पर आपको short term capital gains tax देना होगा। और अगर आपने एक साल से ज्यादा रखा तो long term capital gains tax देना होता है। हालांकि कुछ पार्टिकुलर एसेट्स होते हैं जिनमें जो लॉन्ग टर्म है वो दो साल के बाद माना जाता है, यह भी मैं आपको बता दूंगा, बट इन जनरल आप समझो एक साल से कम शॉर्ट टर्म, एक साल के ऊपर लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म में सरकार आपसे ज्यादा टैक्स मांगती है, लॉन्ग टर्म में कम मांगती है। सरकार चाहती है कि आप अपने एसेट्स को लंबे समय तक अपने पास रखें क्योंकि इससे मार्केट स्टेबल होता है और वॉलेटिलिटी कम होती है। तो इसलिए long term capital gain tax कम होता है और शॉर्ट टर्म में ज्यादा होता है, ठीक है।
क्या है कैपिटल गेन्स टैक्स और इनकम टैक्स में डिफरेंस? लाइक इनकम टैक्स में होता है स्लैब, जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाती है वैसे वैसे आपको ज्यादा टैक्स देना होता है। कैपिटल गेन्स टैक्स में ये नहीं होता, मतलब जो टैक्स आपको 10 लाख पे देना पड़ेगा वही 10 करोड़ पे भी देना पड़ेगा, एकदम सिमिलर आपको देना पड़ता है। दूसरा कि separate set of deductions apply होते हैं एलटीसीजी पे, long term capital gains tax पे, जो कि ऑर्डिनरी इनकम पे नहीं होते। अब कैपिटल गेन्स टैक्स इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों है, जैसा कि आर्टिकल में कहा जा रहा है, अभी आपको समझ में आ जाएगा। पहला पॉइंट तो ये है कि एसेट टू एसेट जो कैपिटल गेन्स टैक्स का रेट है वो बदलता रहता है। जैसे कि आपने स्टॉक्स खरीदे हैं या फिर किसी म्यूचुअल फंड में इक्विटी खरीदी है तो आपको capital gains tax long term में केवल 10% देना होगा, लेकिन अगर आपने डेट म्यूचुअल फंड लिया है तो 20% देना पड़ेगा। क्या होता है ये डेट म्यूचुअल फंड या equity mutual fund? Equity mutual fund में आप किसी कंपनी के शेयर्स ले लेते हैं, कंपनी का फायदा आपका, कंपनी का नुक-, कंपनी का नुकसान आपका भी नुकसान। तो चूंकि यहाँ पे रिस्क इन्वॉल्व है आपका, तो 10% ही आपको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन डेट म्यूचुअल फंड में आपने कंपनी को काइंड ऑफ लोन दे दिया है या पैसे उधार दे दिए हैं और आप उस पर इंटरेस्ट लेते हो, ब्याज लेते हो, तो आपका रिस्क नहीं है। कंपनी घाटे में जाएगी तब भी उसे आपको तो पैसा देना पड़ेगा। In that case long term capital gains tax 20% लगता है। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि in general long term capital gains tax एक साल के ऊपर माना जाता है, लेकिन ये भी एसेट टू एसेट वेरी करता है, ये कोई यूनिफॉर्म रूल नहीं है। जैसे कि अगर आपने कोई स्टॉक्स खरीदे हुए हैं, शेयर्स लिए हुए हैं, तो long term capital gains tax एक साल के बाद लग जाता है। लेकिन अगर आपका इन्वेस्टमेंट रियल स्टेट में है तो capital gain tax long term में 2 साल पे माना जाएगा। अगर आपने म्यूचुअल फंड्स या गोल्ड में इन्वेस्ट किया है तो long term capital gains tax 3 साल के बाद माना जाता है। मतलब इसमें भी यूनिफॉर्मिटी नहीं है। आपको समझ में आ रहा है ना कितना कॉम्प्लेक्स है ये कैपिटल गेन्स टैक्स। तीसरा कि आपके पास जो कैपिटल है उसमें एग्जेम्पशंस के प्रावधान भी काफी कॉम्प्लेक्स हैं। लाइक आपने एक घर बेच दिया, अब आपको कैपिटल गेन हो गया, अब आपको कैपिटल गेन्स टैक्स देना होगा, लेकिन उससे बचने का एक तरीका है कि आप उसी पैसे से दूसरा घर खरीद लीजिए, फिर आपको नहीं देना पड़ेगा। लेकिन आपको ये घर 2 साल के भीतर खरीदना होगा, या फिर आप एक नया घर कंस्ट्रक्ट कर लीजिए तो ये घर आपको 3 साल के भीतर बनवाना होगा। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो कैपिटल गेन्स टैक्स भरना पड़ जाएगा, बट ऐसा करके आप बच सकते हो। तो बहुत कॉम्प्लेक्स है कैपिटल गेन्स टैक्स का ये पूरा स्ट्रक्चर। वो कॉम्प्लेक्सिटी मैंने आपको बता दिया, आपको समझने में दिक्कत नहीं हुई होगी, बट है तो इसमें रिफॉर्म की आवश्यकता तो ऑब्वियसली है। हमारा next article nuclear fusion energy के बारे में है। यूके के साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में एक नया माइलस्टोन अचीव किया है, जहां पे उन्होंने न्यूक्लियर फ्यूजन एनर्जी को प्रोड्यूस किया। ये एनर्जी जो उनके द्वारा प्रोड्यूस की गई वो सन के कोर में जो फ्यूजन होता है उससे जो एनर्जी रिलीज होती है उसका 10 गुना ज्यादा थी। सन जिस मैकेनिज्म से एनर्जी प्रोड्यूस करता है उसे ही यहां पे रेप्लिकेट किया गया है। ज्वाइंट यूरोपियन टॉरस यानी कि जेट फैसिलिटी में जो साइंटिस्ट थे उन्होंने ये कारनामा किया है, जहां पे उन्होंने 59 mega joule sustained energy achieve करी। ये 1997 के रिकॉर्ड का डबल है।
एक केजी जो फ्यूजन फ्यूल होता है उसके पास जो एनर्जी होती है वो एक किलो कोल, ऑयल या गैस की तुलना में 10 मिलियन टाइम्स ज्यादा होती है, मतलब बहुत ज्यादा एनर्जी होती है इसमें। जो एक्सपेरिमेंट है उसे एक मशीन में किया गया जिसे नाम दिया गया है टोकामक। जो जेट साइट है वो इस प्रकार के एक्सपेरिमेंट करने के लिए एक लार्जेस्ट ऑपरेशनल साइट है जहां पे ये काम हो रहा है। यहाँ पे ड्यूट्रियम और ट्रिटियम के जो ये आइसोटोप हैं दोनों हाइड्रोजन के, उनको जोड़ा जाता है, उनके एटॉम्स को जोड़कर टेम्परेचर अचीव किया जाता है जो कि सन के सेंटर से 10 टाइम्स हॉटर रहा। चूंकि देखिए हमारे पास कोई ऐसा मेटल या कंक्रीट है नहीं जो इतने बड़े टेम्परेचर को बियर कर सके। अगर सन से 10 गुना ज्यादा टेम्परेचर है तो वो किसी भी चीज को गला देगा ना। तो टेम्परेचर जो है या जो हॉट प्लाज्मा होता है जिससे हम ये टेम्परेचर अचीव करते हैं वो वॉल्स को टच ही ना करे, इसके लिए एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर दिया जाता है जो उस प्लाज्मा को जिसके पास ये टेम्परेचर होता है वॉल से दूर रखता है, और इससे वो वॉल को टच नहीं करेगा तो उसे गलाएगा नहीं, और तभी हम इस टेम्परेचर को अटेन कर पाते हैं। जो एनर्जी न्यूक्लियर फ्यूजन में हमें मिलती है इसका लंबे समय में हमें बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, क्योंकि इसमें कोई वेस्ट नहीं निकलता, कार्बन का कम इस्तेमाल होगा, ये सेफ है वर्तमान में जो हम न्यूक्लियर फिजन यानी कि विखंडन करते हैं एनर्जी के लिए उससे, तो ये काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। न्यूक्लियर फ्यूजन में ये सोर्स ऑफ एनर्जी है सन के लिए, स्टार्स के लिए। यहाँ पे हाइड्रोजन के न्यूक्लियाई कोलाइड करते हैं, फ्यूज होते हैं आपस में और एक हैवियर हीलियम एटॉम बना लेते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है इस पूरी प्रक्रिया में। आपने बेसिक साइंसेस में फ्यूजन और फिजन पढ़ा भी होगा। हमारा next article e rupee voucher based digital payment system के बारे में है। आरबीआई ने अभी ई रूपी वाउचर की लिमिट जो पहले महज दस हजार रुपए हुआ करती थी उसे बढ़ा के 1 लाख कर दिया है। इसके माध्यम से ई रूपी वाउचर अब मल्टीपल टाइम इस्तेमाल किए जा सकेंगे जब तक कि वो पूरी तरीके से रिडीम ना हो जाए। देखिए, मैं बात कर रहा हूं ए नाम के एक स्टूडेंट की। ए बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, मतलब इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रांग नहीं है, लेकिन पढ़ने में बहुत ही होनहार हैं। ये हायर एजुकेशन अवेल करना चाहते हैं, लेकिन इनके पास हायर एजुकेशन अवेल करने के लिए पैसे नहीं हैं। ये स्कॉलरशिप का फॉर्म भरते हैं कि अगर मुझे स्कॉलरशिप मिल जाती है तो मैं अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर पाऊंगा। लेकिन जब ये स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल करने जाते हैं तो वहां पर इनसे कहा जाता है कि आप अपना बैंक अकाउंट नंबर डालिए जिसमें सरकार आपको पैसे देगी। पर्सन ये कहते हैं कि मेरे पास तो कभी इतने पैसे रहे ही नहीं कि मैं बैंक अकाउंट में रखूं, तो मेरे पास अकाउंट नंबर नहीं है। तो सरकार इनसे कहती है कि कोई बात नहीं है, हम आपके एंड्रॉयड फोन पर एक क्यूआर कोड भेज देंगे, उस क्यूआर कोड को आप स्कैन करवा के अपनी स्कॉलरशिप के पैसे ले लीजिएगा। तो पर्सन ये कहते हैं कि मेरे पास कभी इतने पैसे नहीं रहे कि मैं एंड्रॉयड फ़ोन ले सकूं, फर्दर मैं इंटरनेट यूज़ नहीं करता और ना ही मुझे यूज़ करना आता है, मेरे पास इतने रिसोर्सेस नहीं है, मैं क्या करूं, मेरे पास एक छोटा सा ऑर्डिनरी सा फ़ोन है जिसमें इंटरनेट नहीं चल सकता और मैं यूज़ भी नहीं करता।
तो सरकार कहती है कोई बात नहीं है, हम आपके लिए लेकर आ गए हैं e rupee voucher based digital payment system. तो पर्सन ये कहते हैं क्या मुझे बैंक अकाउंट की जरूरत नहीं पड़ेगी? सरकार कहती है बिल्कुल नहीं। क्या मुझे एंड्रॉइड फोन और इंटरनेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी? सरकार कहती है बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। तो पर्सन ये कहते हैं कि फिर आप हमें स्कॉलरशिप दोगे कैसे? उन, तो सरकार कहती है कोई बात नहीं है, हम आपके मोबाइल पे एसएमएस के जरिए एक नंबर भेजेंगे, काइंड ऑफ कूपन होगा। वैसे इसमें क्यूआर कोड का भी इस्तेमाल किया जाता है, बट एसएमएस का भी इस्तेमाल किया जाता है। उस एसएमएस में एक ई वाउचर नंबर होगा जो 1 लाख रुपए का सपोज करिए कि होता है। अब आप इस नंबर को लेकर चले जाइए और जहां पर भी आपको स्कॉलरशिप के जरिए फीस जमा करनी है उन्हें दिखा दीजिए। अगर आपकी फीस 1 लाख रुपए है तो वो जैसे ही उस नंबर को एक्सेस करेंगे अपने डिवाइस से, उनके अकाउंट में 1 लाख रुपए पहुंच जाएंगे और वो आपको एडमिशन दे देंगे। सपोज करिए कि आपकी फीस 2 बार में जमा होनी है, पचास हजार पचास हजार, तो पहली बार आप उन्हें वो कोड दीजिए, वो उसमें से 50,000 ही एक्सेस कर पाएंगे और सेकंड इंस्टॉलमेंट उसी या दूसरा कोड आ सकता है वो आप लेकर जाइए, या उसी कोड में बाकी का जो अमाउंट बचा हुआ है वो दोबारा एक्सेस कर सकते हैं। तो मतलब आप इंस्टॉलमेंट के तरीके से भी उस नंबर से या उस क्यूआर कोड से पैसे दे सकते हैं। तो आपने समझा कि पूरा सिस्टम कैसे वर्क करता है। इस पूरे सिस्टम को मैंने एक स्कॉलरशिप के एग्जाम्पल में फिट किया। इसका इस्तेमाल पीडीएस सिस्टम में भी किया जा सकता है, जहां कोई व्यक्ति एक कोड या एक नंबर के जरिए अपने पीडीएस को अवेल कर रहा हो, हेल्थ सर्विसेज अवेल कर रहा हो या कोई और सर्विस अवेल कर रहा हो। अगर आप किसी व्यक्ति के अकाउंट में पैसे डाल देते हैं तो हो सकता है वो उस पैसे का कोई और इस्तेमाल कर ले। जैसे आप चाहते हैं कि एक व्यक्ति 10 किलो अनाज ले पीडीएस से जाकर, आप उसके लिए उसे पैसे दे देते हैं, ठीक है, लेकिन वो उस पैसे से जाके कोई और चीज खरीद लेता है, या कुछ लोग लिकर कंजम्पशन करते हैं तो वो शराब पी गए, उसकी दारू पी गए। लेकिन अगर आपने कोड दिया है जिसका इस्तेमाल करके केवल अनाज ही खरीदा जा सकता है तो, तो ऑप्शन बढ़िया है, ठीक है। तो ये पूरा सिस्टम है e rupee voucher based digital payment system का। उम्मीद इतना आपने समझ लिया है। वही बात यहाँ पे लिखी गई है, मैं बता देता हूँ। इसके लिए हमें ना तो कोई कार्ड चाहिए, ना कोई डिजिटल पेमेंट ऐप चाहिए और ना ही इंटरनेट बैंकिंग सिस्टम चाहिए, इवन बैंक अकाउंट भी नहीं चाहिए। बेसिक फोन में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जहां पर इंटरनेट ना हो। ये प्रीपेड नेचर में होता है, मतलब कुछ वो क्यूआर कोड या वो नंबर जो आपको मोबाइल पे भेजा गया है उसमें पैसे ऑलरेडी सरकार डाल चुकी होती है। ऐसा नहीं कि वो एक्सेस करेंगे बाद में पैसे मिलेंगे, इसीलिए किसी को दिक्कत नहीं होगी। कोई इंटरमीडिएट नहीं है, आप जाके नंबर दीजिए, वो आपका पैसा उसमें से लेके आपको जो भी सर्विस या प्रोडक्ट चाहिए वो एक्सेस दे देंगे। तो बढ़िया है ना सिस्टम, आप जान भी गए। अभी पहले इसकी लिमिट 10,000 की थी, अभी 1 लाख कर दिया है, तो बढ़िया है। हमारा next article central consumer protection authority के बारे में है। सीसीपीए ने अभी डायरेक्ट किया है ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन जीएसके को, जो कि एक कंपनी है, कई सारे प्रोडक्ट बनाती है हेल्थ केयर के। जो उनका प्रोडक्ट है सेंसोडाइन, जिसके टूथब्रश, टूथपेस्ट वगैरह भी आते हैं। उन्होंने कहा कि आप उसका हर प्रकार का एडवर्टीजमेंट बंद करिए। अब भला ऐसा क्यों कहा गया? देखिए, इंडिया में एक कानून है revised dentist code of ethics regulation 2014, जिसके तहत कोई भी डेंटिस्ट किसी प्रोडक्ट को इंडोर्स नहीं कर सकता, प्रमोट नहीं कर सकता।
तो इंडिया के डेंटिस्ट तो किसी भी प्रोडक्ट को एंडोर्स कर नहीं सकते, लेकिन ये सेंसोडाइन वाले बड़े कलाकार हैं। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हम बाहर से डेंटिस्ट लेकर आएंगे। तो ये चूंकि एक एमएनसी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, तो वो जर्मन, स्पेनिश या यूएस जो डेंटिस्ट हैं उनको एडवर्टीजमेंट में शामिल करके अपने प्रोडक्ट को एंडोर्स कर रहे थे। तो ये कहा गया कि आप इस प्रकार के एडवर्टीजमेंट नहीं कर सकते। अगर इंडिया के डेंटिस्ट बैन है तो किसी भी देश का डेंटिस्ट बैन है, आप इन एडवर्टीजमेंट में इन लोगों का इस्तेमाल नहीं कर सकते। Because जब कोई बात डेंटिस्ट कह रहा है तो लोगों को भरोसा हो जाता है। कहेंगे कि विद इन सिक्सटी सेकेंड आपके दांतों में जो सेंसेशन है वो सेंसोडाइन से खत्म हो जाएगी। आपको लगेगा बहुत बढ़िया बात है, कोई डेंटिस्ट कह रहा है चलो ले लेते हैं। लेकिन इंडिया में ये बैन है, तो इसी आधार पर इसे रोका गया। बात करते हैं सीसीपीए के बारे में। सेक्शन टेन जो है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 2019 का, उसके तहत इसे बनाया गया है। ये कंज्यूमर्स के राइट को इंश्योर करने के लिए, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को रोकने के लिए बनाया गया। और जो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट है, यहाँ पे मामला मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट का है, जो लोगों के इंटरेस्ट के खिलाफ हो उसे रोकता है। नेशनल कैपिटल रीजन दिल्ली में इनका एक ऑफिस है, बाकी रीजनल ऑफिसेज भी हो सकते हैं। प्रमोट, प्रोटेक्ट और इन्फोर्स करते हैं कंज्यूमर राइट्स को। इनके पास इन्वेस्टिगेशन करने का अधिकार है। अनसेफ गुड्स एंड सर्विसेज को ये रोकते हैं, मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट को रोकते हैं, और अगर कोई manufacturer, endorser, publisher misleading advertisement करता है तो उनके खिलाफ पेनल्टी भी लगाते हैं। कॉम्पोजिशन ये होता है कि एक चमी-, चीफ कमिश्नर होते हैं जो कि हेड होते हैं और दो अदर कमिश्नर होते हैं, जिनमें एक कमिश्नर का माम-, अ, काम होता है गुड्स के इश्यूज को देखना और दूसरे सर्विसेज के इश्यूज को देखते हैं। सीसीपीए की एक इन्वेस्टिगेटिंग विंग भी होती है जो डायरेक्टर जनरल हेड करते हैं, ये इनका काम इन्वेस्टिगेशन का है। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास भी अधिकार होता है कि वो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस या फिर फॉल्स मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्वामित्व स्कीम के बारे में है। सरकार ने कहा है कि उनका प्लान है कि वो एक डिजिटल मैप प्रिपेयर करेंगे, in fact digital maps prepare करेंगे 6000 गांवों के लिए। पैन इंडिया थ्री डी मैप तैयार किए जाएंगे 100 सिटीज के लिए भी, और ये सब होगा स्वामित्व स्कीम के तहत। देखिए, जब देश आज़ाद हुआ तो सरकार ने ये वादा किया था कि जब देश आज़ाद हो जाएगा तो जिनके पास ज़मीनें नहीं हैं उन्हें ज़मीनें दी जाएंगी और लैंड रिफॉर्म्स लेकर आया जाएगा। जब लैंड रिफॉर्म्स लाए गए तो उसके तहत किसके पास कितनी ज़मीन है उसे इवैल्यूएट किया गया। जब ज़मीन का ये इवैल्यूएशन किया जा रहा था ताकि एक कैप लगाया जा सके, सीलिंग लगाई जा सके कि इससे ज़्यादा ज़मीन किसी के पास नहीं रहेगी, उसे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। तो इस इवैल्यूएशन में उन ज़मीनों को इवैल्यूएट नहीं किया गया जिन पर घर बने थे, और ऐसी ज़मीनें लैंड रिकॉर्ड के बाहर हो गई। इन ज़मीनों को आम बोलचाल की भाषा में आबादी की ज़मीन कहा जाता है, मतलब ऐसी ज़मीन जहां पर आबादी रहती थी। ये ज़मीनें आज भी विवाद का कारण बनती हैं, क्योंकि जहां पर घर हुआ करते थे वो घर गिरे, और चूंकि उनका कोई रिकॉर्ड नहीं होता तो जो व्यक्ति उसे पॉजेस करता है, मतलब वो जिसके पास है वो उसी की मानी जाती है। मतलब अगर कोई अन्य व्यक्ति भी उस पर कब्जा जमा ले तो केस नहीं किया जा सकता, वो उनका कब्जा हो जाएगा। आबादी की जमीनें चूंकि जो पुराने घर थे जिन पर आबादी थी और कैलकुलेट नहीं किए गए थे वो आज गिर चुके हैं, वो जमीनें खाली हो गई हैं, कोई ना कोई उन्हें जाके क्लेम कर लेता है, झगड़े होते हैं, विवाद होते हैं और केसेस भी होते हैं। सरकार नहीं चाहती कि ये विवाद हो, इसीलिए स्वामित्व स्कीम के तहत ऐसी जमीनों का डेटा तैयार किया जा रहा है जो पहले कैलकुलेशन में नहीं आई।
ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जिसे ministry of Panchayati Raj handle कर रही है। स्कीम के तहत रेसिडेंशियल लैंड को मैप किया जाएगा रूरल सेक्टर में, मदद ली जाएगी ड्रोन्स की। इसके जरिए जो प्रॉपर्टी रिकॉर्ड मेंटेनेंस है वो रिवोल्यूशनाइज होगा। इस स्कीम के माध्यम से हम जमीनों के जो रेसिडेंशियल जमीन है, जिसे हम आबादी की जमीन कहते हैं, उसके नॉन डिस्प्यूटेबल रिकॉर्ड्स तैयार किए जाएंगे, क्योंकि ये डिस्प्यूट का बहुत बड़ा कारण होता है रूरल एरिया में। प्रॉपर्टी कार्ड दिया जाएगा इन रेसिडेंशियल लैंड्स के लिए, जिसके लिए ड्रोन मैपिंग का सहारा लिया जाएगा। ये कार्ड्स प्रॉपर्टी ओनर्स को दिए जाएंगे और लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड डिपार्टमेंट के पास चला जाएगा। जो मिनिस्ट्री इन्वॉल्व हैं उनमें है ministry of Panchayati Raj, state revenue department, state Panchayati Raj department और सर्वे ऑफ इंडिया। जो स्वामित्व स्कीम है इसमें जो अपडेटेड गाइडलाइंस आई हैं उनमें यह भी कहा गया है कि प्राइवेट कंपनीज भी वैरायटी ऑफ मैप्स तैयार कर सकते हैं, जिसके लिए उन्हें अब होस्ट मिनिस्ट्री की अप्रूवल की आवश्यकता नहीं होगी। अब आपके मन में सवाल होगा कि भला कोई प्राइवेट कंपनी क्यों इतना बवाल लेगी, उसे मैप तैयार करके क्या लाभ मिलेगा? लाभ तो देखिए होता है क्योंकि इसके माध्यम से ड्रोन्स का इस्तेमाल करना आसान हो जाएगा, वो एप्लीकेशंस बना सकते हैं लोकेशन मैपिंग से रिलेटेड, जिसमें वो उस डेटा का इस्तेमाल कर सकते हैं। Pan India three D maps programme, इसे जेनेसिस इंटरनेशनल एक प्राइवेट टेक्नोलॉजी फर्म है उसने लॉन्च किया है। इसके माध्यम से वो पूरे इंडिया का थ्री डी मैप तैयार कर रहे हैं। इंडिया में इनफैक्ट हंड्रेड सिटीज के लिए वो ये मैप तैयार कर रहे हैं। ये थ्री डी मैप्स जो रियलिटी है उसे डिपिक्ट करेंगे। जो मैप होगा वो फ्रीमियम मॉडल में अवेलेबल होगा। फ्रीमियम दो वर्ड से मिलकर बना है, फ्री प्लस प्रीमियम। फ्री का मतलब होता है कुछ ऐसा जो फ्री हो, प्रीमियम का मतलब कुछ ऐसा जो पेड हो। तो मतलब ये जो मैप्स हैं इनमें कुछ हिस्सा तो फ्री होगा और कुछ पेड भी होगा। इसका इस्तेमाल स्टार्टअप, प्राइवेट एंटरप्राइज इस कर सकेंगे और इससे जो आने वाले समय में ऑगमेंटेड रियलिटी का कॉन्सेप्ट है उसे भी एक नई ऊंचाई मिलेगी। Next article initial public offering के बारे में है। अभी एलआईसी ने पब्लिक जो आईपीओ है अनाउंस किया है कि वो 10 मार्च से 14 मार्च के बीच में रिलीज करेंगे। जो आईपीओ मतलब इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग है, ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक प्राइवेट कंपनी या फिर पब्लिक कंपनी यानी कि गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी अपने शेयर्स को न्यू इन्वेस्टर्स के लिए ओपन करता है। जैसे शेयर्स को खरीदने के दो तरीके हो सकते हैं, आप सेकेंडरी मार्केट से जाकर जो शेयर्स उस कंपनी के ऑलरेडी मार्केट में हैं उन्हें खरीद सकते हैं। एक प्रक्रिया होती है जब आप शेयर्स को सीधे कंपनी से खरीदते हैं और वो शेयर्स आपको आईपीओ के फॉर्म में मिलते हैं। जब for the first time company अपने शेयर्स को मार्केट में लॉन्च करती है तो उसे कहा जाता है आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। उसके बाद तो वो उसके बाद भी आपको सेकेंडरी मार्केट में मिलते ही रहते हैं, लेकिन आईपीओ पहला क्रम होता है जिसमें शेयर्स मार्केट में आते हैं। तो आईपीओ किसी भी ऐसी कंपनी के रिलीज किए जा सकते हैं जो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हो। कंपनी आईपीओ कैसे फाइल करती है? कंपनी को सबसे पहले सेबी को एक ऑफर डॉक्यूमेंट देना होता है जिसमें बताते हैं कुछ इंफॉर्मेशन कंपनी के बारे में, प्रमोटर्स के बारे में, प्रोजेक्ट, फाइनेंशियल डिटेल्स सब कुछ देते हैं। उसके बाद वो अपना आईपीओ जारी कर सकते हैं।
Which companies can come out with an IPO? कौन सी कंपनी एलिजिबल है इसके लिए? कोई भी ऐसी कंपनी जो आरबीआई के रूल्स को फॉलो करती है, उसे कुछ सर्टेन क्राइटेरियाज फॉलो करने होते हैं पब्लिक से फंड रेज करने के लिए। जैसे कि उसकी टोटल एसेट की वैल्यू तीन करोड़ कम से कम होनी चाहिए, नेट टेंजिबल एसेट वैल्यू। उसका नेटवर्थ एक करोड़ होना चाहिए पिछले तीन सालों में, और पिछले पांच सालों का पूरा अगर हम कैलकुलेशन लें तो प्री टैक्स प्रॉफिट, मतलब टैक्स पे करने के पहले का जो प्रॉफिट है वो तीन सालों में कम से कम पंद्रह करोड़ होना चाहिए। मतलब हर तीन साल कम से कम लगातार, या इन पांच सालों में एक साल हो गया, एक साल गैप करके फिर पंद्रह करोड़ का प्रॉफिट आ गया। प्री टैक्स का मतलब ये होता है कि आपने सैलरी वगैरह दे ली, जो ब्याज वगैरह चुकाना था चुका दिया, जो डेप्रिसिएशन है वो भी इवेलुएट कर लिया, लेकिन टैक्स अभी नहीं पे किया है, तो प्री टैक्स प्रॉफिट का मतलब यही हुआ। अब यहां पर यह है कि आईपीओ में कौन इन्वेस्ट कर सकता है। कई तरीके की कैटेगरी के लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि QIBs, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स। ये इन्वेस्टर्स की ऐसी कैटेगरी है जिसमें FPI, foreign portfolio investors, mutual funds, commercial banks, insurance companies और पेंशन फंड्स आते हैं। कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स होते हैं जो दो लाख से कम की वैल्यू इन्वेस्ट करते हैं, इन्हें कहा जाता है रिटेल इन्वेस्टर्स। कुछ ऐसे रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं, यानी कि कॉमन लोग होते हैं जो दो लाख से ऊपर इन्वेस्ट करते हैं, उन्हें कहा जाता है हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स। ध्यान दीजिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपकी उम्र अठारह वर्ष से अधिक होनी चाहिए। इनफैक्ट आपको एक ब्रोकरेज अकाउंट खुलवाना पड़ता है और उस अकाउंट को खोलने के लिए ही आपकी उम्र अठारह वर्ष से अधिक होनी चाहिए। आइए, जो कि ग्रीन हाइड्रोजन या फिर ग्रीन अमोनिया पॉलिसी के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने अभी नोटिफाई कर दिया है ग्रीन हाइड्रोजन या फिर ग्रीन अमोनिया पॉलिसी को। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि ये एक पुंजिन गैस है, तीखी गैस होती है, तीव्र होती है। इसका इस्तेमाल एग्रीकल्चर में फर्टिलाइजर्स के तौर पे किया जाता रहा है। हम बात कर रहे हैं अमोनिया की। जब हम कहते हैं ग्रीन हाइड्रोजन या फिर ग्रीन अमोनिया, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि ये हाइड्रोजन या अमोनिया हरे रंग का होता है। इसका मतलब सिर्फ साफ है कि इस हाइड्रोजन या अमोनिया को अवेल करने के लिए जो हम सोर्स इस्तेमाल करते हैं या सोर्स ऑफ एनर्जी इस्तेमाल करते हैं वो रिन्यूएबल होता है। मतलब हम उसमें कार्बन का एमिशन नहीं करते, ग्लोबल वार्मिंग को कॉज नहीं करते। तो इस प्रकार की यानी कि रिन्यूएबल सोर्सेज से जो हम हाइड्रोजन या अमोनिया अवेल करते हैं उसे ग्रीन हाइड्रोजन या ग्रीन अमोनिया बोलते हैं। ग्रीन अमोनिया का जो प्रोडक्शन है उसको बनाने की बनाने की प्रक्रिया में हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल और कार्बन फ्री एनर्जी का इस्तेमाल किया जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन को बनाने के लिए हम पानी को इलेक्ट्रोलाइजर में ब्रेक डाउन करते हैं, जिसमें पानी में इलेक्ट्रिसिटी को गुजारा जाता है तो वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में टूट जाता है। इसमें ग्रीन हाउस गैस का कोई एमिशन नहीं होता और जो इलेक्ट्रिसिटी इसमें इस्तेमाल की जाती है वो भी रिन्यूएबल सोर्सेज से ही बनाई जाती है, जैसे कि सोलर पावर प्लांट या फिर विंड पावर। ठीक है, जो हाइड्रोजन प्रोडक्ट है उसे नाइट्रोजन के साथ कंबाइन करते हैं और फिर तैयार हो जाता है अमोनिया। अमोनिया का क्या फॉर्मूला होता है? N H three, N H four से अमोनियम हो जाता है। तो अमोनिया जो है उसमें यहाँ पर आपको नाइट्रोजन मिल जाता है और हाइड्रोजन। तो इस तरीके से हम अमोनिया तैयार कर लेते हैं। ग्रीन अमोनिया को फर्टिलाइजर मैन्युफैक्चरिंग में यूज किया जाता है। इंडिया का टारगेट यह है कि 5 मिलियन टन ग्रीन हाइड्रोजन को 2030 तक तैयार किया जाए। जो पॉलिसी है इस संबंध में वो ये है कि हम जो फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल है अमोनिया या हाइड्रोजन के प्रोडक्शन में उसे खत्म करेंगे। जो पॉलिसी है वो प्राइम मिनिस्टर का जो अनाउंसमेंट रहा नेशनल हाइड्रोजन मिशन का, उसके साथ भी संज्ञान रखती है। फीचर्स क्या हैं इसमें? सबसे पहले तो हम मैन्युफैक्चरिंग जोन स्टैब्लिश करेंगे जहां पर ग्रीन हाइड्रोजन या अमोनिया को बनाया जाएगा। फर्दर ग्रीन हाइड्रोजन या अमोनिया अगर बनाया जा रहा है तो उसकी डिमांड का होना जरूरी है, नहीं तो मैन्युफैक्चरर्स बनाएंगे क्यों? इसके लिए जो रिफाइनरीज हैं, फर्टिलाइजर या स्टील इंडस्ट्रीज हैं, उन्हें कहा जाएगा कि वो ऑफर्स दें ग्रीन हाइड्रोजन या अमोनिया के लिए। मेगा टेंडर्स आयोजित करवाए जाएंगे ताकि इनकी डिमांड बनी रहे। इंटरस्टेट ट्रांसमिशन 25 इयर्स के लिए जो चार्जेस होते हैं उसमें वेव कर दिए जाएंगे, छूट दे दी जाएगी। जैसे कि हमने कहा कि इसमें बिजली की आवश्यकता पड़ती है अगर हम इलेक्ट्रोलाइजर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो, तो बिजली अगर आती है किसी भी दूसरे राज्य से तो उस पर कोई चार्ज नहीं लगेगा। ओपन एक्सेस ग्रांट कर दी जाएगी सभी प्रकार के रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेस पे भारत में कहीं भी। अगर कोई व्यक्ति ग्रीन एनर्जी का इस्तेमाल करके ग्रीन हाइड्रोजन या ग्रीन अमोनिया बनाना चाहता है तो जो मैन्युफैक्चरर्स हैं ग्रीन अमोनिया या फिर ग्रीन हाइड्रोजन के, उन्हें प्रायोरिटी बेसिस पे ग्रिड से कनेक्टिविटी मिलेगी ताकि उन्हें आसानी से बिजली मिल जाए। जो रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन है उसका भी इन्हें फायदा मिलेगा। जैसे जो लोग रिन्यूएबल सोर्सेज से एनर्जी लेते हैं उन्हें कुछ इंसेंटिव्स मिलते हैं, तो चूंकि ये तो उसी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इन्हें उसके फायदे मिलेंगे। कुछ बंकर्स भी स्टैब्लिश किए जाएंगे पोर्ट्स के पास में जहां पर अमोनिया को स्टोर किया जा सके ताकि उसे आसानी से एक्सपोर्ट भी किया जा सके। ये सारी बातें इस आर्टिकल पे। हमारा next article capacity development scheme के बारे में है। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है अभी हाल ही में कंटिन्यूएशन को, मतलब ये जो स्कीम है ये जारी रहेगी मार्च 2026 तक। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, कैपेसिटी डेवलपमेंट, इसके माध्यम से किसी की कैपेसिटी को और बेटर किया जाएगा। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है ministry of statistics and programme implementation की। हमें पता है कि ministry of statistics and programme implementation बहुत सारा डेटा कलेक्ट करता है देश के लिए। इसी डेटा का इस्तेमाल किया जाता है गवर्नमेंट स्कीम्स को फ्रेम करने के लिए या फिर गवर्नमेंट अपनी फंक्शंस को ओवरसी करने के लिए डेटा एंड फैक्ट्स का जो इस्तेमाल करती है वो इसी मिनिस्ट्री के द्वारा कलेक्ट किए जाते हैं। अगर ये मिनिस्ट्री सही से डेटा कलेक्ट ना करे तो बहुत सारी दिक्कतें आने वाली हैं। तो ये मिनिस्ट्री अपना डेटा बढ़िया से कलेक्ट कर सके और इसकी कैपेसिटी और बढ़िया हो जाए, इसके लिए जो स्कीम वर्क करती है that is capacity development scheme.
इसके माध्यम से उन्हें जो भी रिक्वायर्ड इंफ्रा है उसे दिया जाता है, बेटर किया जाता है। टेक्निकल या मैन पावर का जो रिसोर्स उन्हें रिक्वायर्ड है वो मिलता है ताकि वो सही समय पर ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स को कलेक्ट कर सके। तो ये काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। इसमें दो सब स्कीम्स होती हैं, सपोर्ट फॉर स्टैटिस्टिकल स्ट्रेंथनिंग यानी कि ट्रिपल एस। इसके माध्यम से उनकी कैपेसिटी को इंप्रूव किया जाता है ताकि वो स्टैटिस्टिक्स को अच्छे से कलेक्ट करें और उनके ऑपरेशंस बेटर हो सकें। डेटा को कलेक्ट करना, कंपाइल करना, डिसेमिनेट करना उनके लिए आसान हो। और दूसरा होता है इकोनॉमिक सेंसस, जिसमें जो भी नॉन फार्म इकोनॉमिक एस्टैब्लिशमेंट हैं, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हैं, इंडिया की ज्योग्राफिकल बाउंड्री के भीतर हम उन्हें काउंट करते हैं, देखते हैं वो कितने हैं और कैसे इंडिया की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अंगड़ियास के बारे में है। अभी हाल ही में एक एफ I R launch की गई है मुंबई पुल-, मुंबई पुलिस के तीन ऑफिशियल्स के खिलाफ कि उन्होंने कुछ अंगड़ियास को थ्रेटन किया और उनसे पैसे एक्सटॉर्ट करने की कोशिश की। मामला साउथ मुंबई का है, तो पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई तो हो रही है। फर्दर ये अंगड़ियास भी न्यूज में आ गए। ये हैं क्या बेसिकली? अंगड़िया एक पूरा सिस्टम है, एक पूरी व्यवस्था है जो काफी पुरानी है। ये हमारे बैंकिंग सिस्टम के पैरेलल वर्क करती है, जिसके माध्यम से इनफॉर्मल तरीके से ट्रेड होता है। पैसे या फिर किसी भी सामान को जिसमें ज्वेलरी और हीरे शामिल होते हैं, उन्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है। अंगड़िया एक प्रकार का कुरियर सिस्टम है जिसमें आप एक व्यक्ति को हायर करते हैं और आप उसे एक करोड़ रुपए दे देते हैं और कहते हैं इसे ले जाकर पर्सन बी तक पहुंचा दो, क्योंकि आप बैंकिंग सिस्टम से ये नहीं करना चाहते। इसके कई सारे ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं। बैंकिंग सिस्टम में ट्रांजैक्शन महंगा हो सकता है और कई बार पैसे को फॉर्मल चैनल में नहीं लाने के लिए भी ऐसा किया जाता है। सूरत में ये प्रैक्टिस काफी ज्यादा पॉपुलर है डायमंड ट्रेडर्स के बीच में। वो हीरे का व्यापार इनफॉर्मल तरीके से करते हैं। अब इसमें आपके मन में एक सवाल होगा कि अगर ऐसा किसी के साथ किया जाता है तो यहां पर एक बहुत बड़ा रिस्क इन्वॉल्व है। पहला रिस्क तो यही है कि ये पर्सन ही वो एक करोड़ रुपए लेकर भाग जाए, या फिर अगर वो हीरे देने जा रहा है तो वो हीरे लेकर भाग जाए। तो जो भी अंगड़ियाज होते हैं उनके ये सारा मामला ट्रस्ट के बेसिस पे चलता है। होता ऐसा है ना कि जो भी व्यक्ति अंगड़िया है या तो वो बहुत ट्रस्टवर्दी होता है, जो बहुत पहले से बहुत लंबे समय से उस व्यक्ति के साथ काम कर रहा हो जिसका वो अंगड़िया है, या फिर कुछ फर्म्स होती हैं जो इस प्रकार के अंगड़ियाज के लिए कॉन्ट्रैक्ट लेती हैं। अगर उस अंगड़िया ने कुछ भी आगे पीछे किया, पैसे को लेकर वो चला गया या फिर उसने हीरे में कोई हेर फेर कर दिया, तो वो जो कंपनी होती है वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, वो उसे कंपनसेट करेगी। तो एक ट्रस्ट के बेसिस पे वर्क करने वाला पूरा मार्केट है ये अंगड़ियाज का। इसे आपने बॉलीवुड की मूवीज में देखा होगा। बॉलीवुड की मूवीज में बेसिकली इसे दिखाते वक्त इलीगल ट्रेडिंग को पोर्ट्रे किया जाता है, जिसमें पर्सन ए किसी इलीगल चीज के व्यापार को लेकर पर्सन बी के पास जाएगा तो उसके पास एक फटा हुआ नोट होगा। पर्सन ए के पास जो नोट का हिस्सा होगा उसका आधा हिस्सा पर्सन बी के पास होगा। फिर वो जाएंगे, नोट को मैच करेंगे और सामान का लेन देन कर लेंगे। या फिर ये भी बताया जाता है कि पर्सन ए के पास जो नोट है उसका नंबर पर्सन बी को पता है, वो जाएंगे पूछेंगे मेरे पास जो नोट है उसका नंबर क्या है, पर्सन बी नंबर बता देंगे, फिर लेन देन हो जाएगा। कई बार कुछ कोड वर्ड्स भी इस्तेमाल किए जाते हैं। वो जाके बोलेंगे बरसात, खतरा, वो समझ जाएंगे अच्छा ये सही पर्सन है, इसे सामान दे देना है। और कई बार तो मतलब कॉमेडी बनाने के लिए इतने फालतू फालतू कोड इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे पर्सन ही जाएगा बोलेगा माचिस है, अब ये उनका कोड वर्ड होता है। अब सामने वाले के पास माचिस होगी तो वो कह देगा कि हाँ है, फिर वो सामान देके चले आएंगे, पता चला कि वो गलत पर्सन था, आपने माचिस है पूछा तो उसने बोल दिया कि हाँ है। तो ऐसा कुछ आपने बॉलीवुड की मूवीज में देखा होगा। ये बेसिकली अंगड़िया सिस्टम का ही एक रिप्रेजेंटेशन है। इसमें बहुत बड़े ट्रांजेक्शन्स इन्वॉल्व होते हैं। जो अंगड़ियाज होते हैं वो इसके लिए एक नॉमिनल फीस भी चार्ज करते हैं। गुजरात में जो मारवाड़ी और मालबारी कम्युनिटी है वो अपने बिजनेसेस में अंगड़ियाज का बहुत मैसिव इस्तेमाल करते हैं। ये पूरा ट्रस्ट के बेसिस पे वर्क करने वाला मार्केट है। कुछ अंगड़ियाज अपने ओनर के साथ बहुत लंबे समय से काम कर रहे होते हैं, कुछ तो जनरेशन वाइज काम कर रहे होते हैं, मतलब उनके पिता ने, उनके दादा ने अंगड़िया की तरह वर्क किया और अब वो कर रहे हैं। ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई करने के लिए वही रुपी का नोट दे देंगे, फिर नंबर वगैरह एक्सचेंज करेंगे, कोई कोड वर्ड दे देंगे, ये सब चेक किया जाता है। और जब रेसिपिएंट कंफर्म हो जाता है उसके बाद ही वो पैसे देते हैं। वो एकदम फिक्स चैनल से जाते हैं। मतलब ऐसा कहा जाता है कि जो मुंबई एक्सप्रेस जाती है गुजरात से मुंबई के लिए, उसके दो डिब्बों में लगभग 80% सीट्स अंगड़ियाज के लिए रिजर्व कर लेते हैं वो लोग, और उसमें अंगड़ियाज ही जाते हैं। उनका ट्रांजेक्शन सेफ हो, मतलब उनसे कोई पैसे जबरदस्ती लूट ना ले, इसीलिए कई बार वो ग्रुप में ट्रेवल करते हैं। और कई बार तो उनके पास गार्ड्स भी होते हैं जो उनके इस ट्रांजेक्शन को सिक्योर करते हैं, because ये अमाउंट कई बार क्रोर्स में होता है। ठीक है, तो जो लीगैलिटी है, एक्चुअली में अंगड़ियाज का एक पूरा एसोसिएशन है जो वर्क करता है। अंगड़िया सिस्टम लीगल है, लेकिन इनकी एक्टिविटीज को लेकर अक्सर सस्पेक्शन क्रिएट किया जाता है कि ये अनअकाउंटेड मनी को ट्रांसफर करते हैं और इसके माध्यम से जो कैश में डीलिंग होती है उसमें ब्लैक मनी इन्वॉल्व होती है, क्योंकि ये फॉर्मल चैनल से नहीं किया जा रहा है। तो अंगड़ियाज का ये पूरा मामला न्यूज में आया है, मुझे उम्मीद है कि आप ये समझ चुके हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एफएसडीसी के बारे में है, financial stability and development council. इनकी अभी ट्वेंटी फिफ्थ मीटिंग हुई, चेयरमैनशिप रही यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर की। ये एक नॉन स्टैचुरी एपेक्स काउंसिल है। नॉन स्टैचुरी का मतलब ये है कि इसके लिए हमारे पास कोई कानून नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत ये काउंसिल काम करती है। 2010 में इसे एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के माध्यम से बनाया गया था। 2008 में सब प्राइम क्राइसिस आया था, अगर आपको याद हो, जिसका प्रभाव पूरी दुनिया पे पड़ा था। रघुराम राजन कमेटी को बनाया गया था रिफॉर्म सजेस्ट करने के लिए। उन्होंने ही 2008 में कहा था कि हमें बनानी चाहिए एक एफएसडीसी जो इंडिया की इकोनॉमी पर निगाह रख सके और रिकमेंड कर सके। एफएसडीसी को चेयर किया जाता है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। मेंबर्स होते हैं फाइनेंशियल सेक्टर रेगुलेटर्स जैसे कि आरबीआई, सेबी, पीएफआरडीए और IRDA. Finance secretary, secretary of department of economic affairs, secretary of department of financial services and chief economic adviser, ये भी इस काउंसिल का हिस्सा होते हैं। अभी 2018 में सरकार ने एफएसडीसी के स्ट्रक्चर में कुछ बदलाव किया और कुछ अन्य लोगों को भी इसमें जगह दी, जैसे कि minister of state responsible for department of economic affairs, secretary of department of electronics and information technology, chairperson जो होते हैं insolvency and bankruptcy board of India के, उन्हें भी अब इस काउंसिल में जगह दी जा चुकी है। फर्दर रेवेन्यू सेक्रेटरी भी अब इसका हिस्सा होते हैं। ये काउंसिल एक्सपर्ट्स को इनवाइट कर सकती है अपनी मीटिंग में अगर उन्हें जरूरत महसूस हो तो। एफएसडीसी की एक सब कमेटी भी होती है जिसे चेयर किया जाता है आरबीआई के गवर्नर के द्वारा।
इसका एक मेन काम ये होता है कि वो इंडिया की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को ध्यान में रखें, इंटर रेगुलेटरी कोऑर्डिनेशन को बेहतर किया जाए और फाइनेंशियल सेक्टर के डेवलपमेंट पर चर्चा हो। फर्दर मैक्रो लेवल पे इंडिया की इकोनॉमी में क्या चल रहा है उसे ध्यान में रखा जाए और एसेस करते रहें कि कोई दिक्कत या गड़बड़ी ना होने पाए। इस टॉपिक पर यूपीएससी Prelims में प्रश्न पूछा जा चुका है। एफएसडीसी पर प्रश्न ये था, तीन स्टेटमेंट हैं। पहला, ये Niti Aayog का ऑर्गन है। दूसरा, इसे हेड करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर। तीसरा, ये मैक्रो प्रूडेंशियल सुपरविजन करता है इकोनॉमी का। पहला गलत है, दूसरा और तीसरा सही है। सही जवाब होगा सी, 2 एंड 3 ओनली।
आइए अब जान लेते हैं रिटेल डायरेक्ट स्कीम के बारे में। देखिए, ये जो आपकी रिटेल डायरेक्ट स्कीम है ये वन स्टॉप सोल्यूशन है जहां पे आप हर तरह की गवर्नमेंट सिक्योरिटी को खरीद सकते हैं। मतलब एक इंडिविजुअल इन्वेस्टर की बात करें जैसे आप और मैं, तो अभी तक हमें ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी को खरीदने की परमिशन नहीं थी क्योंकि ये सिर्फ बैंक ही खरीद सकते थे। बट इस स्कीम के थ्रू हम नॉर्मल इंसानों को, आप और मुझको भी ये अलाउ कर रहे हैं। अब यहाँ पे आपके जो एनआरआईज हैं उनको भी इसको खरीदने की परमिशन है क्योंकि फेमा एक्ट जो है आपका 1999 का, उसके तहत ये एलिजिबल है इस तरह की सिक्योरिटी को खरीदने के लिए। अब यहाँ पे आपकी जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है आप उसको डायरेक्टली खरीद सकते हैं बिना किसी मीडियोकर को कमीशन दिए। अब इस स्कीम के तहत आप तीन इंपॉर्टेंट चीजों को याद रखना। पहला, एक रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट खोला जाएगा। उसके अलावा एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है NDSOM करके, इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप इन सिक्योरिटी को खरीद और बेच सकते हैं। और यहाँ पे आप जो प्राइमरी गवर्नमेंट सिक्योरिटी है उसके अंदर भी इन्वेस्ट कर पाएंगे। अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि प्राइमरी और सेकेंडरी पार्टिसिपेशन के बीच में फर्क क्या है, प्राइमरी और सेकेंडरी मार्केट के बीच में फर्क क्या है। मान लीजिए ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक सिक्योरिटी है, इसको अगर मैं डायरेक्टली खरीदता हूं दैट इज प्राइमरी मार्केट। अब मान लीजिए मैं खरीद के आगे किसी को इस सिक्योरिटी को बेच रहा हूं, दैट इज सेकेंडरी मार्केट। इस स्कीम के थ्रू आप इन दोनों ही लेवल पे पार्टिसिपेट कर पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे आपको याद रखना है कि गवर्नमेंट ने 2021-22 के बजट में ये कहा था कि हम इंडिया में एक single financial market, security market को डेवलप करेंगे। अब इसे डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत से एक्ट्स में चेंज लाने की कोशिश की है, जैसे सेबी एक्ट है, आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्ट है 2007 का, इन सभी में बदलाव लाने की कोशिश की है। अब इसी के बाद आरबीआई होश में आता है। आरबीआई क्या करता है कि भैया जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है बोथ आपके प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल पे, उसके लिए रिटेल डायरेक्ट स्कीम लेके आए। हमने एक पोर्टल बनाया जिसके थ्रू आप इनके लिए ट्रेड कर सकते हैं। पहले ऐसा अलाउड नहीं था इंडिया में।
इंडिया के अलावा दो और देश ऐसे हैं जहां पर इस तरह के पार्टिसिपेशन अलाउड है। एक है यूएसए और दूसरा ब्राजील, जहां पे लोग डायरेक्टली गवर्नमेंट सिक्योरिटी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ऑल्दो गवर्नमेंट ने 2001 से ही स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करना ओपन कर दिया था, खोल दिया था, लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये थी कि आपको बहुत बड़ी सिक्योरिटी को खरीदना पड़ता था और इतने पैसे आपके रिटेल इन्वेस्टर्स के पास नहीं होते, स्मॉल इन्वेस्टर्स के पास नहीं होते। तो इसी वजह से जो आपके इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स थे सिर्फ वो ही इसको खरीद सके। अब इसी चीज में चेंज लाने के लिए नवंबर 2021 में आरबीआई ने रिटेल डायरेक्ट स्कीम को शुरू किया। तो ये पूरा बैकड्रॉप हो गया और क्या इस स्कीम के अंडर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो हो गया। अब ये रिसेंटली न्यूज में क्यों रहा? अभी रिसेंटली आरबीआई ने नोटिफाई किया है कि भैया इसको प्रमोट करने के लिए हमने एक पोर्टल डिजाइन कर दिया है, वहां पे आप रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट अपना खोल सकते हैं जिसके थ्रू आप इन सिक्योरिटी को खरीद और बेच सकते हैं और इसमें आपकी हेल्प करेगा NDSOM। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप इन सिक्योरिटी को खरीद और बेच सकेंगे। मतलब जो भी आपके वर्किंग आवर होते हैं, जैसे मार्केट के मान लीजिए वर्किंग आवर है नाइन टू फाइव, तो इस दौरान आप यहाँ से इन चीज़ों को खरीद सकते हैं। लेकिन खरीदने के लिए आपको रिटेल डायरेक्ट अकाउंट बनवाना होगा। तो इसी चीज़ के बारे में यह आर्टिकल था। आइए अब बात करते हैं emergency credit line guarantee scheme के बारे में। अभी रिसेंटली एसबीआई ने अपनी एक रिपोर्ट रिलीज करी है और इसमें यह कहा है कि लगभग साढ़े तेरह लाख यूनिट्स जो आपकी एमएसएमई हैं इनको लोन दिया गया है इस स्कीम के अंडर, और यहाँ पे इससे हमने लगभग 1.5 करोड़ जॉब्स को जनरेट किया है। अब ये जो आपकी emergency credit line guarantee scheme है ये पार्ट है आत्मनिर्भर भारत पैकेज का। अब इसके तहत हम जो एमएसएमई सेक्टर है उन्हें बिजनेस लोन प्रोवाइड करते हैं और इसके अगेंस्ट उनसे किसी भी तरह की सिक्योरिटी की डिमांड नहीं की जाती है। मतलब कि ये एक तरह का कोलेटरल फ्री लोन प्रोवाइड करने का काम करती है। इसमें चाहे आप नॉर्मल पर्पस, बिजनेस पर्पस के लिए लोन ले रहे हो या मुद्रा लोन ले रहे हो, दोनों ही इसके अंडर कवर्ड है। ऑल्दो इस स्कीम के अंडर हमने 4 बार इसको अमेंड किया है और बहुत से सेक्टर या इंडस्ट्रीज इसमें इंक्लूड किए गए हैं over a period of time. और इस स्कीम के तहत हम 100% गारंटी कवरेज देते हैं सभी हमारे लेंडिंग इंस्टीट्यूशन को, चाहे वो बैंक्स हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो या एनबीएफसीज। अगर कोई भी लोन अमाउंट को डिफॉल्ट करता है तो उस केस में स्कीम के अंडर पैसे प्रोवाइड किए जाएंगे इन बैंक्स को। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की जो डील करता है डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक से। अब आपको पता होगा कि इस फ्रेमवर्क को डिजाइन किया गया था 2015 में। अब इसके तहत मान लीजिए एक बैंक है XYZ। अब ये जो बैंक है इसके अंदर बहुत सा पैसा आता और जाता रहता है, मतलब इसका साइज जो है वो बहुत बड़ा है इकोनॉमी पैसों के हिसाब से अगर देखें। उसके अलावा ये बैंक आपका अदर कंट्रीज में भी इस्टेब्लिश्ड है और इसके थ्रू हम पैसा लेन देन का काम करते हैं दूसरी कंट्रीज के साथ भी। अब क्योंकि इसका साइज भी बहुत बड़ा है और इसकी जो जुरिस्डिक्शन है वो क्रॉस बॉर्डर है और इसकी वर्किंग बहुत कॉम्प्लेक्स है, तो इसको रिप्लेस करना या इसका सब्स्टिट्यूट ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब अगर कोई ऐसा बैंक है जो लगभग 2% जीडीपी को होल्ड करता हो, मतलब जीडीपी का लगभग 2% इस बैंक के थ्रू ट्रांसफर होता हो, तो वो बैंक बन जाता है बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर ये फेल होता है, मतलब अगर ये बैंक आपका करप्ट हो जाता है, तो इन that case आपकी इकोनॉमी के ऊपर बहुत डीप इंपैक्ट पड़ सकता है। तो इसी तरह के बैंक्स को हम कह देते हैं डीसिप बैंक्स। अगर ये फेल होते हैं तो इससे इकोनॉमी के ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है एंड इन्हीं को बचाने के लिए आरबीआई हर साल इन बैंक्स को नोटिफाई करता है। अभी हाल फिलहाल में एसबीआई, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक, ये तीन बैंक हैं जिन्हें डीसिप का टैग दिया गया है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.